Welcome you all in this PowerPoint training program. हम इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में PowerPoint Presentation को सीखेंगे। हम कैसे PowerPoint की प्रेजेंटेशंस के थ्रू पीपीटी बनाए पाएंगे, अपना स्लाइड क्रिएट कर पाएंगे इन इफेक्टिव वे और एज अ प्रोफेशनल जो जैसे जो हम क्रिएट करते हैं पीपीटी इन अ प्रोफेशनल्स वे, जो आपको एक स्केल कर सकते हैं अपने Presentation को। आप अगर बिगनर हैं, इंटरमीडिएट हैं और एडवांस हैं, ये तीनों लोगों के लिए हमारा ये ट्रेनिंग प्रोग्राम है। तो आप इस ट्रेनिंग को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें और जो भी चीज़ें इसमें बताई जाती हैं वो उनको फॉलो करें अपने प्रेजेंटेशंस को बनाने के लिए। So I am introducing myself. So my name is Chandan Pathak and I am a senior associate at Physics Wallah. Uh, I have a lot of experience uh, in creating PowerPoint presentations and trained uh, uh, about the PowerPoint uh, for the professionals. So if you want you want to connect with me, uh, please uh, go uh, on the LinkedIn and search this username. So thank you. So uh, हम स्टार्ट करने वाले ट्रेनिंग को स्टार्ट करने से पहले आपसे कुछ इंस्ट्रक्शंस मैं बताऊंगा जो कि आप पूरी ट्रेनिंग के दौरान फॉलो करना। पहला है कि आपको जो मैं ट्रेनिंग में स्टेप बताऊंगा कि इन चीज़ों को ऐसे करना है, तो आप प्रैक्टिस के लिए वो चीज़ें वैसे ही स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना। सेकेंड थिंग कि आप जब ये जो Presentation की ट्रेनिंग की पीपीटी है वो आपको ट्रेनिंग के एंड में आपको ये मिल जाएगा। Now third thing जो है, आप जो अभी ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेंगे उसके बाद आपका एक असेसमेंट होगा जो कि मैंडेटरी है, जो भी ट्रेनिंग ये लेंगे, ठीक है। ये जब भी आप असेसमेंट में क्वालिफाई करेंगे, असेसमेंट देंगे, then आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा और वो सर्टिफिकेट आप अपने रिज्यूमे में भी ऐड कर सकते हैं। Now the second last thing is आप जो भी क्वेश्चंस आए, डाउट आए आपको कहीं भी किसी भी पॉइंट पे ट्रेनिंग में, तो आप इस क्यू एन ए सेक्शन या कमेंट बॉक्स में आप जा कर के क्वेश्चन आस्क कर सकते हैं, जिसका कि मैं रिप्लाई विद इन 24 आवर दे दूंगा। Now the third thing, last thing ये कि जो भी शॉर्टकट्स मैं इस Presentation में यूज़ करूँगा आपको, वो सारे के सारे Presentation आपका लास्ट में एंड इन Presentation में मैंने लिस्ट कर रखा है, तो आप वहाँ से जा कर के उनको सीख सकते हैं, लर्न कर सकते हैं। नाउ तो मैं स्टार्ट करता हूँ यहाँ पे। तो सबसे पहले कोई भी सॉफ्टवेयर, कोई भी चीज़ें सीखने से पहले हम उनसे PowerPoint हो या फिर कोई भी सॉफ्टवेयर हो जिसको कि हम लर्न करने जा रहे हैं, उसमें क्या होता है कि आपको पहले उनके इंटरफेस कि उनकी स्ट्रक्चर कैसा है, वो दिखता कैसा है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम जानते हैं। तो इसीलिए मैंने इस सेक्शन को रखा है Navigating PowerPoint। तो सबसे पहला है कि जिसमें मेरा टॉपिक्स मैंने रखा है वो है टूरिंग द PowerPoint इंटरफेस, कि इंटर, उसका इंटरफेस होता कैसे है। अगर इससे भी पहले हम बात करें तो हम कैसे PowerPoint को ओपन करते हैं। तो ओपन करने का मल्टीपल वे हो सकता है, बट मैं दो, दो या तीन स्टेप्स आपको बताऊंगा जिससे कि आप PowerPoint को ओपन कर सकते हैं। पहला आपका है कि अपने कीबोर्ड से विंडोज़ बटन प्रेस करेंगे। ये विंडोज़ बटन कहाँ होता है? कंट्रोल के जस्ट बगल में। तो विंडोज़ बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पे आप टाइप कर देंगे PowerPoint।
मैंने यहाँ पे सर्च किया PowerPoint. जैसे देखिए आप, अगर आपके सिस्टम में इंस्टॉल होगा तो ये लिस्ट आउट हो जाएगा। नाउ यहाँ पे क्लिक करेंगे आप तो ये PowerPoint हमारा ओपन होने लगा आपके सामने। तो ये इस तरह से हमारा इंटरफेस टोटली ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद आप देख पाएंगे कि इसका इंटरफेस कुछ इस तरह से दिखता है, राइट। अगर मैं यहाँ पे आऊँ अपने Slides में, तो मैंने यहाँ पे ये चीज़ रखा है। ये क्या है मैं भी बताऊँगा थोड़ी देर में आपको। तो यहाँ पे आने के बाद आप देखेंगे कि इसकी स्ट्रक्चर जो है इस तरह से, मैं सारे चीज़ें बताऊँगा एक एक चीज़ कि आपको कैसे किधर कैसे नेविगेट करना है। तो देखिए इसकी जब से हम टॉप टू बॉटम देखेंगे कि टॉप, सबसे टॉप में क्या बोल दिया जाता है इसको, title bar. Title bar in the sense कि ये Presentation क्या है, इस सॉफ्टवेयर का नाम यहाँ पर देख पा रहे हैं PowerPoint लिखा हुआ है, ये सॉफ्टवेयर का नाम लिखा हुआ है। इसके जस्ट बगल में Presentation वन लिखा हुआ है। तो जो भी पीपीटी की फाइल है यानी PowerPoint की फाइल है, उसका डिफ़ॉल्ट नेमिंग की जो स्ट्रक्चर है वो Presentation वन करके आता है, यानी कि पहली Presentation है। जब मैं इसको सेव कर दूंगा तो जो इस नाम से मैं सेव करूंगा वो नाम यहाँ Presentation वन के जगह पे शो होगा, राइट। तो ये था हमारा टाइटल बार। टाइटल बार में और क्या होता है, ये सर्च बॉक्स। सर्च बॉक्स क्या होता है कि जैसे आपको मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिखूंगा वेलकम, मैंने लिखा और मैं चाहता हूँ इसको बोल्ड करना, तो मैं इसको बोल्ड करके यहाँ पे भी जा सकता हूँ, लेकिन मैं सर्च बॉक्स में यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे मैं बोल्ड लिखूँगा तो यहाँ बोल्ड आ गया, मैं क्लिक कर दूँगा बोल्ड तो ये बोल्ड हो जाएगा। तो जो भी एक्शंस हमें परफॉर्म करने हैं, कोई भी चीज़ें यहाँ पे आप उसको सर्च करके भी आप कर सकते हैं, और कोई चीज़ अगर हेल्प वगैरह भी चाहते हैं तो वो सर्च यहाँ से पर्टिकुलर कमांड्स को सर्च कर सकते हैं आप। ओके, नाउ आई कैन, मैं आपको बता पाऊँगा यहाँ पे कि यहाँ पे जो है तो यूज़र सेक्शन होता है, जो यूज़र लॉगिन किया हुआ है वो यहाँ पे होता है। उसके बाद होता है कंट्रोल बटन्स। देन जैसे मैं अभी बॉटम में आऊँगा यहाँ पे, आ, तो ये जो चीज़ें हैं ये होता है रिबन। मैंने यहाँ पे बना रखा है कि ये क्या होता है, इतने पार्ट्स को हम रिबन बोलते हैं। रिबन जो इंट्रोड्यूस हुआ था वो इन द two thousand seven version में, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के टू थाउजेंड सेवन वर्जन में इंट्रोड्यूस हुआ था रिबन। तो रिबन क्या करता है कि ये पूरे कमांड्स को, पूरे टैब्स को कलेक्टेड रखता है, ठीक है। अब रिबन में क्या-क्या चीज़ें होती हैं वो मैं आपको एक बार यहाँ पे बता दे रहा हूँ। देखिए रिबन, मैं यहाँ पे अगर बात करूँ तो मैं आपको दिखा पाऊँ, जस्ट अ सेकेंड। ये रहा आपका, मैंने यहाँ पे लिखा पहले रिबन। रिबन के जस्ट अंडर में आता है, रिबन के अंडर में आता है आपका ग्रुप्स। रिबन के अंदर टैब्स, टैब्स और अब्लिक मेन्यू, ठीक है, मेन्यू आता है। देन मेन्यू के अंदर क्या आता है आपका, ग्रुप्स आता है। ग्रुप्स के अंदर क्या आता है आपका, कमांड्स आता है।
मैं ये क्यों आपको बत, आ, बता रहा हूँ यहाँ पे कि इसका मतलब ये होता है कि जैसे मैं अगर देखूँ यहाँ पे मैं उनको, तो आप देख पाएंगे कि मैंने रिबन में गया, तो रिबन कहाँ पे है आपका, ये जो पार्ट है आपको मैंने दिखाया, ये जो पार्ट पूरा रिबन है। तो मैंने रिबन में गया, मुझे होम टैब को एक्सेस करना है तो मैं पहले जाऊंगा रिबन में, देन जाऊंगा, मैंने गया रिबन, अब गया मैं होम टैब में, होम टैब। नाउ मुझे अगर बोल्ड करना है तो मैं कैसे कैसे जाऊंगा, होम में गया, पहले कहाँ गया टैब्स, देन कहाँ जाऊंगा मैं फॉन्ट ग्रुप में, क्योंकि बोल्ड फॉन्ट में है हमारा, फॉन्ट ग्रुप में है, तो मैं जाऊंगा फॉन्ट ग्रुप में, देन मैं जाऊंगा बोल्ड पे। तो ये जो आपका फ्लो होता है किसी भी कमांड को एक्सेस करने के लिए, ये आपका फ्लो होता है, रिबन, देन टैब्स और मेन्यूज, then groups, then commands. तो हमेशा जब भी आप कोई भी प्रैक्टिस जब कर रहे हो किसी चीज़ को करने के लिए, तो आप इनको बोल बोल के करें कि I am going to the ribbon, then font group, then bold. तो इस तरह से आप करेंगे ना तो आपकी जो लर्निंग होगी वो आपकी माउस से आप नेविगेट करते जाएंगे और वो चीज़ें याद होती जाएंगी। तो इसलिए मैंने आपको ये फ्लो बता दिया कि आप इसको फॉलो करके आप यूज़ अपने Presentation को बनाने के लिए, सीखने के लिए कर सकते हैं, राइट। तो हमने अभी आपको बता दिया कि रिबन क्या होता है। देन अभी आप देखेंगे कि रिबन के जस्ट बिलो आपको क्विक एक्सेस टूल बार है। ये क्विक एक्सेस टूल बार क्या है कि हम यहाँ पे वैसे कमांड्स को रखते हैं जिनका हमें फ्रिक्वेंटली यूज़ है, यानी कि लगभग हमारे Presentation में मेनी टाइम्स यूज़ है। तो आप इसमें अभी जो डिफ़ॉल्ट चीज़ें दिखती है वो तीन चार ही ऑप्शंस होती हैं। जैसे आपको बता दूं, save, undo, redo and power from beginning, ये चार ऑप्शंस हैं। अगर आपको कोई ऑप्शन ऐड करना है तो आप सिंपली यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इस बटन पे क्लिक करके और यहाँ पे आप जा करके यहाँ पे मोर कमांड्स है, मोर कमांड्स, और मोर कमांड्स में जा करके यहाँ पे जो भी आप, जैसे मान लीजिए मैं कॉपी का ऐड करना चाहता हूँ, ठीक है, या फिर कट का, तो मैं कॉपी पे क्लिक करके और ऐड पे क्लिक कर दूंगा, यहाँ पे आ गया और ओके कर दूंगा। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कॉपी का आ गया। तो इस तरह से आप ऐसे ऐड भी कर सकते हैं। मुझे रिमूव करना हो तो मैं अगेन जाऊंगा मोर कमांड्स में और मैं जाऊंगा कॉपी पर और यहाँ पे आ गया रिमूव और मैंने कर दिया यहाँ पे ओके। तो इस तरह से मैंने रिमूव भी कर दिया। देखिए अभी क्विक एक्सेस टूल बार आपको रिबन के जस्ट बिलो दिख रहा है, लेकिन रिबन के जस्ट ऊपर मुझे दिखाना हो तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे आपको ऑप्शन एक मिल जाएगा आपको show above the ribbon. So above the ribbon हमारा देखिए ये जो हमारा क्विक एक्सेस टूल बार कहाँ चला गया, रिबन के जस्ट ऊपर चला गया। तो मैं इसे करता हूँ शो बिलो द रिबन. कैसे करेंगे, यहाँ पे जो ड्रॉप डाउन जैसा बटन आपको दिख रहा है इस पर क्लिक करेंगे और शो बिलो द रिबन कर देंगे, तो ये हमारा नीचे आ गया रिबन के। ठीक है, इस तरह से मैं इस क्विक एक्सेस टूल बार को हम लोग कस्टमाइज भी कर करते हैं, जैसे मैंने अभी आपको बताया। नाउ अभी जो आप इस एरिया को देख रहे हैं, अभी हमारे पास एक स्लाइड है। अगर मैं यहाँ पे अगेन एक स्लाइड ऐड कर दूँ ठीक है, दो स्लाइड हो गए। इस एरिया को हम लोग बोलते हैं स्लाइड पैन, ठीक है, यानी कि स्लाइड है या थंबनेल एरिया बोलते हैं इसको, ठीक है। और ये जो आप यहाँ से इसको बड़ा छोटा कर सकते हैं अपने स्लाइड एरिया को। उसके बाद आपको दिखेगा यहाँ पे रूलर, ठीक है, जो कि आपको बताता है कर्सर आपका किस पॉइंट पे है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे चल रहा है ये ये चीज़ें। इसको कैसे हम लोग शो हाइड करते हैं, यहाँ पे आप जाएंगे व्यू टैब में और देन रूलर से यहाँ पे है, रूलर को हाइड अनहाइड कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। नाउ अब मैं बात करता हूँ, यहाँ पे आप चलेंगे हमारे राइट साइड, तो राइट साइड में जो स्क्रॉल बटन है, ठीक है, ये स्क्रॉल बार है। स्क्रॉल बार कौन सा, ये अभी वर्टिकल स्क्रॉल बार है। अभी हमारा क्या है, वर्टिकल स्क्रॉल बार। अभी आप बॉटम में देखेंगे तो हमारे पास हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार नहीं है, बिकॉज जैसे ही मैं अपने Presentation जूम करूंगा तो देखिए हमारे पास वर्टिकल स्क्रॉल बार भी आ चुका है। तो एक हमारा हॉरिजॉन्टल होता है जो कि बॉटम में होता है, और जो एक हमारा जो वर्टिकल होता है वो राइट साइड में होता है, जिसको कि हम इसको यूज़ करके हम अपने स्लाइड को मूव कर सकते हैं in the direction top to bottom. और जो हमारा हॉरिजॉन्टल है उसको हम राइट टू लेफ्ट इसको करने के लिए हम अपने Slides को करते हैं यूज़। जैसे आप जूम आउट करेंगे तो ये हमारा जो ऑटोमेटिक क्या होता है, हॉरिजॉन्टल स्लाइड रिमूव हो जाता है। नाउ सबसे लास्ट में हम आते हैं, ये हमारा जो होता है स्टेटस बार, ठीक है। तो स्टेटस बार भी मल्टीपल चीज़ें कंटेंट की रहता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे स्टेटस, ये क्या है, स्लाइड नंबर जो है कि मैं अभी किस स्लाइड पे हूँ। देखिए यहाँ पे वन ऑफ टू दे रहा है, यानी कि दो स्लाइड है, बट हूँ मैं किस पे, फर्स्ट स्लाइड पे। अगर मैं यहाँ पे क्लिक कर दूंगा तो यहाँ पे देखेंगे टू ऑफ टू हो गया, यानी कि मैं मेरे पास दो Slides हैं और मैं किस स्लाइड पे हूँ, सेकेंड नंबर Slides पे हूँ। तो ये इस तरह से वर्क करता है। ना यहाँ पे वो दिखाता है कि मैं लैंग्वेज जो यूज़ कर रहा हूँ वो इंग्लिश इंडिया जो यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे देखे देख पाएंगे कि ये नोट्स है, कमेंट्स है, कोई अगर आपके पीपीटी में कमेंट किया है वो कमेंट यहाँ पे दिखेगा। कैसे दिखेगा, इस कमेंट्स के बारे में हम आगे वीडियोज़ में देखेंगे। ना ये जो आपके मोड्स हैं ये अलग अलग तरह के मोड्स होते हैं। जैसे मैं दिखाऊं आपको slide show mode, sorter mode and the reading mode. And reading mode को क्लोज़ करने के लिए आप सिंपली ये यहाँ पे क्लोज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे कैंसिल, सॉरी, ये मैंने किया, यहाँ पे नॉर्मल मोड हो गया, ठीक है। उसके बाद हमारा आता है जूम बार, यहाँ से भी हम जूम और जूम इन कर सकते हैं, ठीक है। या फिर कंट्रोल बटन के साथ स्क्रॉल बटन आप यूज़ करेंगे माउस का तो भी जूम आउट और जूम इन करेंगे। अगर आप फॉरवर्ड करेंगे तो जूम इन होगा और बैकवर्ड करेंगे तो जूम आउट होगा, ठीक है। अगर मैं एक छोटा सा चीज़ बता पाऊँ कि इसमें जो मिनिमम जूम होता है वो टेन परसेंट होता है, last zoom, zoom in, zoom out, और जूम इन जो होता है वो मैक्सिमम फोर हंड्रेड परसेंट होता है PowerPoint का। तो ये चीज़ आप थोड़ा नॉलेज के लिए लर्न कर सकते हैं।
राइट, ये सारी चीज़ें हमारे जो होता है वो इंटरफेस मैंने आपको बताया जो, वो सारी चीज़ें अभी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। एक और चीज़ें मैं अगर बताऊं, यहाँ पे जो फाइल है, ठीक है, तो फाइल वाला ये जो सेक्शन है अभी मैं आप, आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। नाउ अब हमारा आता है changing view and adding guides. ये जो दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैं आपको वो भी बता देता हूँ कि इनकी क्या इंपॉर्टेंस है हमारे प्रेजेंटेशंस में और वो भी चीज़ें कैसे वो वर्क करती हैं। तो दो चीज़ें हैं, गाइड्स एंड द ग्रिड्स। तो मैं जाऊँगा व्यू में एंड मैं पहले यहाँ पे लाऊंगा ग्रिड लाइंस। अभी देखिए ग्रिड लाइंस मैंने लाया, तो जब भी हम कोई शेप ऐड करेंगे यहाँ पे, अगर मैंने यहाँ पे कोई शेप ऐड किया, ठीक है, तो मैं शेप को ऐड करके अलाइन करने के लिए, इनको इन द सेम पोजीशंस पे अलाइन करने के लिए मैं अपना ग्रिड का यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। इनको प्रॉपर अपने Presentation को स्पेसिंग एंड द अलाइनमेंट के लिए हम इस ग्रिड का यूज़ करते हैं, ठीक है। अगर मुझे यहाँ पे रखने हैं कैसे भी, तो मैं यहाँ पे इनको इस तरह से नेविगेट करके अलाइनमेंट के थ्रू इनको प्रॉपर रख सकते हैं। इसका यूज़ ये होता है ग्रिड्स का, ग्रिड लाइंस का। नाउ द नेक्स्ट थिंग जो हमारा है गाइड्स। गाइड्स क्या करता है मैं आपको दिखाऊं। यहाँ पे व्यू मैंने किया ऑफ इसको, ग्रिड लाइंस को, एंड देन गाइड्स। गाइड्स क्या होता है, ये एक हॉरिजॉन्टल इमेजनरी लाइन देता है और एक वर्टिकल लाइन देता है, जिसको कि आप ये हमारे प्रेजेंटेशंस को फोर क्वाड्रेंट्स में डिवाइड कर देता है और इमेजनरी डिवाइड करता है, जिससे कि आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि हम कैसे अपने ऑब्जेक्ट को अलाइन करें, ये सारी चीज़ें, ठीक है। अगर मिड पार्ट में आपको करना है तो अगर दोनों यहाँ पे देखेंगे कि आपका गाइड ये मिड पार्ट में आ गया। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, गाइड्स और ग्रिड्स का यूज़ करके अपनी ऑब्जेक्ट, अपनी Presentation में कोई भी ऑब्जेक्ट हो इंसर्ट करेंगे, उन सारी चीज़ों को हम अलाइनमेंट प्रॉपर दे पाते हैं through use of grid lines and the guides. Okay, now this part ये हमारा यहाँ पे ओवर होता है। आप आपसे मैंने यहाँ पे आपको इमेज भी शो कर रखा हूँ कि uh, क्या ये जो आपका है ग्रिड्स लाइन्स है एंड ये जो आपका है गाइड्स है। तो नाउ अब हम बात करेंगे कि हम Presentation बनाए कैसे, ठीक है, working with the presentation. Now पहला हमारा है कि creating a presentation from a scratch. हम स्टार्टिंग से, हमारे पास कुछ कोई ना कंटेंट है ना कुछ है, हम स्टार्टिंग से अपना Presentation बनाने जा रहे हैं। नाउ जब यहाँ पे मैं आता हूँ, मैं इसको कर दिया क्लोज, मैंने इसको डाउन सेव किया, मुझे बनाने हैं Presentation, तो मैं क्या करूँगा, मैंने आपको बताया था अभी थोड़ी देर, कुछ देर पहले वीडियो में कि आपको मैं मल्टीपल वेज बताने वाला हूँ कि कैसे आप Presentation को ओपन करेंगे। एक तो मैंने बता दिया कि विंडोज़ बटन प्रेस करके आप सर्च करके वो लिख लेना, विंडोज़ बटन करके और PowerPoint यहाँ पे लिख लेना, तो ये आ जाएगा। लेकिन मैं ये ऑप्शन तो एक बार बता चुका हूँ, मैं दूसरा बता रहा हूँ। आपको सिंपली क्या करना है, विंडोज़ के साथ आर बटन करना है, विंडोज़ बटन के साथ आर बटन, और यहाँ पे आपको लिखना है power P N T, power P N T लिखेंगे और सर्च कर देंगे यहाँ पे। तो आपके सिस्टम में PowerPoint इंस्टॉल होगा तो ऑटोमेटिक ये ओपन हो जाएगा। नाउ मैं आपको बता दूं अब यहाँ पे कि जैसे ही मैंने Presentation ओपन किया तो ये इंटरफेस आया। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं कि उसका टाइटल दे सकते हैं, जो आप Presentation बना रहे हैं उनका हेडिंग होगा, कुछ ना कुछ टॉपिक का नेम होगा, तो वो उस नेम को आप यहाँ पे दे सकते हैं। मैंने अभी आपको डेमो के लिए मैं एक कंप्यूटर फंडामेंटल्स की पीपीटी बनाने जा रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ कंप्यूटर फंडामेंटल, कंप्यूटर फंडामेंटल, ठीक है, मैंने लिख दिया। मुझे अब मुझे इसको बोल्ड करना हो तो मैं क्या करूँगा, स्लैक्ट करूँगा जितनी भी टेक्स्ट को मुझे बोल्ड करने हैं, स्लैक्ट। अब मैं होम में जाऊँगा और यहाँ फॉन्ट ग्रुप में गया और मैंने कर दिया इसको बोल्ड। ठीक है, मुझे इस, इसके साइज़ बड़े करने हैं, मैंने साइज़ भी बड़ा कर दिया। ठीक है, तो इस तरह से मैंने अपने प्रेजेंटेशंस में एक हेडिंग ऐड कर दिया। अब subtitle, it is for the beginners, ठीक है, ये मैंने ऐसा टाइटल ऐड कर दिया। ठीक है, अभी आप देखेंगे कि ये जो चीज़ें हैं मैंने अभी स्क्रैच से स्टार्ट किया और यहाँ पे मैंने Presentation ओपन किया और मैंने यहाँ पे स्लाइड में अपना कंटेंट ऐड किया। नाउ मैं जाता हूँ, मैं एक स्लाइड और लेता हूँ, यहाँ पर मैं लूँगा ओनली टाइटल ओनली, या फिर मैं ये भी ले सकता हूँ। मैंने यहाँ पे टाइटल में लिख दिया कि व्हाट इज़ कंप्यूटर, मैंने ये, ये दिया यहाँ पे टाइटल्स में। मैं इसको भी चाहूँगा तो बोल्ड कर सकता हूँ, मैंने बोल्ड कर दिया। मैं यहाँ पे चाहूँगा, मैं अगर बेसिक डेफिनेशन मैं बिगनर्स के लिए बता रहा हूँ तो छोटे छोटे टर्म्स यूज़ करूँगा जैसे कि वो अंडरस्टैंड कर पाएंगे कंप्यूटर क्या है। तो मैं लिखूँगा यहाँ पे, ठीक है, मैंने ऐसा लिखा। अगर सेकंड पॉइंट आप लिखना चाहते हैं इंटर प्रेस करेंगे और दूसरा आपने लिख, लिखना है इट वर्क्स ऑन, ठीक है, इस तरह से छोटे छोटे टर्म्स आप और भी आपका कंटेंट है तो आप ऐड कर सकते हैं। अगर मैं एक और ऐड कर दूं, तो इस तरह से मैंने अभी कंटेंट अपना ऐड किया। तो आप स्क्रैच से ऐसे इस तरह से प्रेजेंटेशंस को ओपन करके आप अपना यहाँ से स्लाइड ले करके जो भी आपको जिस तरह से का स्लाइड चाहिए वो करके आप ऐड कर सकते हैं उसमें अपना कंटेंट, राइट। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, अपने Presentation को क्रिएट करते हैं। नाउ द नेक्स्ट थिंग हमारा आता है creating presentation from a templates और थीम। सपोज आप करो कि मेरे पास मेरे पास अभी ये जो है आ, मैंने स्लाइड तो लिया, ब्लैंक स्लाइड लिया था और मैंने यहाँ पे कंटेंट ऐड किया। आपके पास सपोज ये स्लाइड ही है और जो आपने पहले से क्रिएट कर रखा है, तो आप कैसे उसमें ये टेम्पलेट्स और थीम ऐड करेंगे, राइट। तो मैं आपको दिखा पाऊँ यहाँ पे कि आप कैसे ऐड करेंगे। सब सिंपली आपको उस पर्टिकुलर स्लाइड पे क्लिक करने हैं और आपको जाने हैं डिज़ाइंस में, और यहाँ पे आपको जो दिख रहा है थीम, ठीक है, तो आप थीम ऐड कर सकते हैं। जिस तरह से देखिए आप, मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ तो ये थीम यहाँ पे इस तरह से आ जा रहा है। कंटेंट वही रहेगा, आप थीम को यूज़ कर पा रहे हैं कहाँ से, डिज़ाइन टैब से, राइट। अगर मैं इस पर आऊँ और मैं इस पर इसको यूज़ करूँ तो जो इसका थीम है वो यहाँ पे अप्लाई हो रहा है, राइट। अभी देखिए सिंपल सा था और मैं इस पर जैसे जैसे करूँगा सब पे अलग अलग होता जाएगा, राइट। तो इस तरह से हम थीम का यूज़ करते हैं। मैंने अभी आपको बताया कि आप अपने Presentation में कैसे कोई भी न्यू टेम्पलेट्स यूज़ करेंगे। तो मैं इसको डोंट सेव करता हूँ और मैं अगेन Presentation को ओपन करता हूँ। मैंने Presentation ओपन करने के लिए जस्ट अ सेकेंड, मैंने यहाँ पे गया और यहाँ पे क्लिक किया। मैं स्टार्टिंग से स्टार्ट किया इसको और मैं यहाँ पे फाइल पे जाऊँगा और फाइल पे जाने के बाद मेरे पास यहाँ पे देखिए, जैसे मैं न्यू पे क्लिक करूँगा तो हमारे पास बहुत सारे टेम्पलेट्स आ रहे हैं जिनका यूज़ करके मैं अपना प्रेजेंटेशंस को बना सकता हूँ, जिनको यूज़ कर सकता हूँ अपने प्रेजेंटेशंस के लिए। तो सपोज डैट मैं अभी यहाँ पे कुछ देख देख रहा हूँ और मैंने यहाँ पे सब, आप सर्च भी कर सकते हैं अपने इनको क्रिएट करने के लिए। तो सर्च कैसे करेंगे, मैं यहाँ पे गया और मैंने मैंने टाइप किया जैसे एजुकेशन, अगर एजुकेशन पर्पज़ से आपको कोई टेम्पलेट चाहिए तो मैंने एजुकेशन सर्च किया और ये जब नेट से आपका सिस्टम कनेक्टेड होना चाहिए और देन तभी आप ये आपका सर्च में आएगा।
It take some few minutes, few seconds, then आपके पास ये आपका आ गया। तो सपोज डैट मुझे अगर सपोज़ ये हम मैंने अभी यहाँ पे कोई थीम्स यूज़ करने चाहता हूँ तो मैं मैंने यहाँ पे गया और ये स्कूल डिज़ाइन मैंने सर्च क्लिक किया। स्कूल डिज़ाइन पे क्लिक करते ही यहाँ पे ये ऑप्शन आएगा और आप यहाँ पे सिंपली क्रिएट कर देना। क्रिएट जैसे ही करेंगे आपका Presentation ये ओपन हो जाएगा और यह मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ। तो आप देख पा रहे हैं कि मैंने मेरे पास बना बनाया टेम्पलेट एक आ गया, ठीक है। अब मैं यहाँ पे चाहूँगा तो मैं यहाँ पे अपना कंटेंट कंटेंट ऐड कर सकता हूँ, जिससे से मैंने लिखा था कंप्यूटर फंडामेंटल, तो वही मैं ऐड कर देता हूँ, कंप्यूटर फंडामेंटल, ठीक है। और मैंने यहाँ पे वो किसके किसके लिए है वो भी मैं सारा चीज़ मैं ऐड कर सकता हूँ, बिगिनर, इंटरमीडिएट, एडवांस, ये सारी चीज़ें। अगर ये अच्छा है, ये चल जाएगा। सर्च कम्युनिकेशन, सर्च यहाँ कम्युनिकेशन के जगह मैं लिख देता हूँ फंडामेंटल, ठीक है, क्यूरियोसिटी। तो इस तरह से आप अपना कंटेंट ऐड करके कोई आप डेटा वगैरह शो करना चाहते हैं तो उनको आप, ये टोटली कस्टमाइज़ होता है। आप इसका कलर चार्ट में जा कर के कलर चेंज कर सकते हैं, डिफरेंट इनको यूज़ कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें कर सकते हैं, कस्टमाइज़ कर सकते हैं, ठीक है। आप केवल यहाँ से आपने एक टेम्पलेट लिया जिसको अपने Presentation अपने कंटेंट के अनुसार उन सारी चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये दो चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि आप किस तरह से आ, अपने प्रेजेंटेशंस को दोनों को यूज़ करके थीम्स एंड टेम्पलेट्स को यूज़ करके कैसे आप Presentation क्रिएट कर पाएंगे। मैंने इसको किया डन सेव। मैं अभी आता हूँ नेक्स्ट स्लाइड पे। तो हमारा नेक्स्ट जो स्लाइड है चेंजिंग थीम्स, मैंने ये भी आपको बता रखा है। नाउ सेकेंड ये जो हमारा है controlling the look of your, ये जो लुक मैंने बना रखा है controlling the look of your presentation with the slide master. जैसे मैंने अभी यहाँ पे जो क्रिएट किया था आपका, ये जो मैंने क्रिएट किया था Presentation, वैसे ही मैं एक और Presentation क्रिएट करता हूँ, ठीक है। मैं कोई यहाँ पे डिज़ाइन वाला था जो अभी जस्ट मैंने क्रिएट किया इसको। तो अभी देखिए मेरे पास ना जो हमारा स्लाइड मास्टर है, जैसे मैं अगर इन इस ऑब्जेक्ट को मैंने हटाया, बट आप देख पा रहे हैं कि मैंने इस इमेज को तो रिमूव कर दिया, बट जो हमारा बैकग्राउंड में जो डार्क है, डार्क एरिया है, उसको मैं रिमूव नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है। वो सारी चीज़ें, उन थीम्स वो कैसे हम यूज़ करते हैं, मैं अगर यहाँ पे एक और ऐड कर दूँ, यहाँ पे मैं जैसे ये ऐड किया, ये थीम्स मैंने ऐड कर दिया। तो आप देख पा रहे हैं कि इसके बैकग्राउंड का जो चीज़ें हैं वो इरिटेट कर रहा है आपको, उनको कैसे मैं रिमूव करूँगा। तो उन चीज़ों को बैकग्राउंड में जो कंट्रोलिंग है वो स्लाइड मास्टर के थ्रू हम उन Presentation को कंट्रोल कर पाते हैं और उनकी सारी सेटिंग्स को वहाँ हम चेंज करेंगे तो वो सारे Slides पे भी अप्लाई होते हैं। जैसे उनको कैसे मैं ओपन करूँगा, मैं जाऊँगा व्यू टैब में, देन स्लाइड मास्टर, और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये जो थीम्स हमारा है ये चीज़ें हमें दिख रहा है। ठीक है, तो मैं चाहूँगा कि अभी हमारा तो वो बैकग्राउंड नहीं दिख रहा था ना, मैं अभी कंट्रोल जेड करके आता हूँ यहाँ पे और मैं जाता हूँ slide view and then slide master. अभी आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने गया और यहाँ पे अभी देख पा रहे आप इसको रिमूव करने के लिए I think it may be from ये डिज़ाइन बैकग्राउंड से हुआ है, तो वहाँ से मैं हटा सकता हूँ इसको। मैं ये आई थिंक यहाँ से नहीं हट रहा है ना, मैं अभी जाता हूँ यहाँ पे डिज़ाइन में और फॉर्मेट बैकग्राउंड्स, ये टेक्सचर है, टेक्सचर ऐड हुआ है यहाँ पे। ठीक है, तो मैं यहाँ पे सॉलिड फिल करके नो फिल कर देता हूँ। सॉलिड फिल करके यहाँ पे मैं नो फिल कर दूँगा तो हमारा ये बैकग्राउंड रिमूव हो गया। ठीक है, इस तरह से मैं अभी क्या कर सकता हूँ, अपने डिज़ाइन पे अप्लाई कर सकता हूँ। फॉर्मेट बैकग्राउंड करके आप अप्लाई टू ऑल कर देंगे तो सभी पे अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, और मैं अगर यहाँ पे बात करूँ कि मैंने ये तो ले लिया, मैं चाह रहा हूँ कि ये जो हमारे लाइनिंग आ रहा है ना टाइटल्स पे, ये ना है, देखिए आप सभी टाइट ये इस पर लाइनिंग आ रहा है, तो मैं चाहूँगा कि ये लाइनिंग ना है, तो कैसे इसको कंट्रोल करूँगा, मैं नाउ जाऊँगा व्यू देन स्लाइड मास्टर, और नाउ यहाँ पे आप देख पाएंगे कि जो इसका है और ये जो मेरा टाइटल लगा हुआ है वहाँ पे, मैं इसको क्लिक करूँगा और इसको मैंने कर दिया डिलीट, और मैं क्लोज़ करता हूँ। तो अब मैं रीसेट करूँगा तो अभी देखिए ये क्या हुआ, इस पे था पहले हमारा वो वो रिमूव हो गया, बिकॉज जिस स्लाइड पे इनका आप जब लेआउट चेक करेंगे, इन ये कौन सा लेआउट है, लेआउट है, तो आप देखेंगे इस करंट करंट लेआउट कौन सा है, टाइटल स्लाइड है। ये करंट लेआउट कौन सा है, टाइटल स्लाइड है। ये करंट लेआउट कौन सा है, टाइटल एंड कंटेंट है। तो मैं इस पे जा कर के एंड देन व्यू में जाऊंगा और स्लाइड मास्टर पे जाऊंगा तो ये इस पे ओपन हो रहा है, तो मैं इसका रिमूव कर दूंगा। अगर मुझे सारे Slides पे से रिमूव करने हैं तो मैं सभी पे जा कर के यहाँ पे मैं क्या करूँगा, उन रेड लाइन को रिमूव कर दूंगा। ठीक है, उस रेड लाइन्स को रिमूव कर दूंगा। यहाँ पे मैं गया, then remove and then remove, मैं सभी पे जा कर के यहाँ पे रिमूव कर दिया। ठीक है, नाउ इस पे भी है, मैंने इस पे भी रिमूव कर दिया। अब मैं क्लोज़ करता हूँ तो अभी देख पाएंगे कि ये सारा का सारा हट गया।
अगर मैं कंट्रोल जेड कर दूं और कंट्रोल जेड कर दूं, यहाँ पे आप देख पाएंगे कि मैं कि इसको ये स्लाइड स्लाइड के थ्रू नहीं हटा पाऊंगा। इस पे जो कंटेंट है उसको मैंने रिमूव कर पाऊंगा, लेकिन जो ये लाइनिंग आया है ये बैकग्राउंड से आया हुआ है, स्लाइड मास्टर के थ्रू आया हुआ है। इस वजह से हम इनको यहाँ से रिमूव ना करके अपने सारे प्रेजेंटेशंस को स्लाइड मास्टर के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं। कोई बैकग्राउंड्स में इमेज वगैरह आप देना चाहते हैं, जैसे सपोज़ एक इम्पोर्टेंट थिंग जो है कि आप किसी ब्रांड्स के लिए Presentation बना रहे हो तो आपको यहाँ पे लोगो वगैरह इंसर्ट करना होता है। तो आप लोगो इंसर्ट जब करेंगे, उन लोगों को उस लोगो को आप कैसे सभी स्लाइड पे लगाना हो तो क्या आप कॉपी पेस्ट करेंगे? नहीं। आपको मैं अगर सिंपल यहाँ पे एक लोगो बना दूँ, पहले मैं छोटा सा, सपोज़ ये हमारा लोगो है, मैं यहाँ पे कुछ लिख भी देता हूँ सिंपल के लिए लोगो, ठीक है। जैसे मेरा ये लोगो है, मैं इसको सभी स्लाइड पे लगाना चाहता हूँ, तो एक आप अगर आप आइडिया नहीं जानते तो आप कॉपी पेस्ट करेंगे सभी स्लाइड पे, लेकिन मैं इसे क्या करूँगा, मैंने कंट्रोल एक्स कट किया और मैं गया व्यू टैब में और स्लाइड मास्टर में, और मैं यहाँ पे गया और यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया इसके मास्टर पे। आप देख पा रहे हैं कि ये जो है सभी स्लाइड पे आ चुका है, ये सभी स्लाइड पे आ चुका है। और एक बार आप यहाँ से इसका कलर या कुछ भी चेंज करेंगे, जैसे मैंने इसका कलर यहाँ पे होम में जा करके save format and then colour fill जो है मैं इसका चेंज कर दूंगा, आ, ये थोड़ा सा थीम में इसको लेके आओ, ये तो सभी स्लाइड पे ऑटोमेटिक से चेंज हो गया। मैं स्लाइड मास्टर पे जाता हूँ और इसको क्लोज करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं कि मैंने इसको एक जगह पे चेंज किया और यहाँ पे आप इसको रिमूव भी नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह से हम स्लाइड मास्टर के थ्रू अपने प्रेजेंटेशंस को कंट्रोल करती हैं, राइट। नाउ तो हमारा जो नेक्स्ट थिंग है वो आता है एडिंग हेडर्स एंड फुटर। अब हेडिंग एंड फुटर कैसे हम ऐड करेंगे, मैंने आपको तो अभी स्लाइड मास्टर का बताया, तो स्लाइड मास्टर के थ्रू ही आप क्या कर सकते हैं, हेडर फुटर को भी कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं अभी आ, आ, वो तो कंट्रोल करना हुआ स्लाइड मास्टर के थ्रू, लेकिन ऐड कैसे करेंगे, हम इंसर्ट टैब में जाएंगे और यहाँ पे आपको दिख जाएगा टेक्स्ट बॉक्स के अंदर, टेक्स्ट ग्रुप के अंदर header and footer. Header and footer क्या होता है कि जो हेड हेडर होता है वो बॉटम या टॉप में लगता है और जो फुटर होता है वो बॉटम में लगता है। तो मैं यहाँ पे जा रहा हूँ कि मुझे डेट एंड टाइम्स जो है, डेट एंड टाइम लगाना है, डेट मैंने टाइम लगा दिया। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि ये जो हमारा हाईलाइटेड एरिया होगा, मैं यहाँ पे गया, स्लाइड नंबर भी मुझे चाहिए एंड the foot foot note चाहिए, ठीक है। तो अभी देखिए सभी Slides का ना अलग अलग थीम थीम होता है। तो अभी ये टॉप में अप्लाई हो रहा है सारा चीज़ें, लेकिन मैं अभी आपको दिखाऊंगा कैसे क्या होता है। तो मैंने फुटर में गया, मुझे फुटर में लिखना है कंप्यूटर, कंप्यूटर नोट्स मैंने लिखा कि जो हमारा स्लाइड है वो किसके बारे में है, कंप्यूटर नोट्स में। डेट एंड टाइम यहाँ पे आया, स्लाइड नंबर क्या कौन कौन सा स्लाइड है, अप्लाई टू ऑल करूँगा तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे छोटा सा आपको कंप्यूटर दिख रहा है, कंप्यूटर नोट्स। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये आपका date and time, current date time ने दिखाएगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं स्लाइड नंबर दिखा रहा है। मैं यहाँ पे जाता हूँ और इस डिज़ाइन में, और मेरा जो डिफ़ॉल्ट डिज़ाइन होता है मैं उसको लेता हूँ मैं, और ये देखिए जैसे ही मैंने इसको लिया डिफ़ॉल्ट डिज़ाइन जो, कि आपका जो ये डेट एंड टाइम, यहाँ पे फुटर और यहाँ पे पेज नंबर आ गया, स्लाइड नंबर आ गया। ठीक है, इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, अपने footer, header and time, date और जो स्लाइड नंबर है उनको ऐड कर सकते हैं। तो आपको अब आई होप ये समझ में आ गया होगा कि हेडर क्या है और फुटर क्या है। ठीक है, नाउ एडिंग हेडर फुटर हो तो हो गया। देन नेक्स्ट पे आता हूँ, working with file options using back stage view. तभी देखिए कि जो भी आपकी चीज़ें हैं जो बैकग्राउंड से कंट्रोल कर सकते हैं इस PowerPoint को, जिसको कि आप वहाँ पे जितनी सेटिंग्स दिए हुई हैं उतना ही यूज़ कर सकते हैं, बिकॉज ये जो सॉफ्टवेयर जिस कंपनी ने क्रिएट किया वो दिया रहता है वहाँ पे। तो क्या है बैक स्टेज व्यू, ये आप फाइल टैब पे जाएंगे और यहाँ पे जो चीज़ सारे ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं, जैसे new, open, save, info, print, share, export, close, ये सारे ऑप्शंस आपकी जो हैं ये बैक स्टेज व्यू कहलाते हैं कि इन PowerPoint को आप बैकग्राउंड से कंट्रोल कर रहे हो, राइट। ये सारी चीज़ें अभी मैं आपको बता पाऊँ। तो जैसे आपने Presentation तो क्रिएट कर लिया, आप इसको सेव कैसे करेंगे? तो जब भी आप सेव करने जाएं तो फर्स्ट टाइम आप Presentation को सेव एज करें। सेव एज आपको जहां भी सेव करना है तो यहाँ पे आप जाएंगे और यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक करेंगे, आप अपने यहाँ से फाइल्स वगैरह को नेविगेट कर पाएंगे। अभी मैं एक डी ड्राइव में सेव कर रहा हूँ और यहाँ पे मैंने दिया स्कूल पीपीटी नहीं, कॉम फ्यूचर नोट्स मैंने इसको करके दे दिया यहाँ पे, और मैंने इसको यहाँ पे पीपीटी है और ये मैंने सेव कर दिया। तो ये सेव हम यहाँ से फाइल में जा करके ये सारी चीज़ें करते हैं। लेटर पार्ट में हम लोग सारे ऑप्शंस के बारे में भी देखेंगे, ठीक है। अभी के लिए मैंने आपको ओवरव्यू दे दिया कि क्या बैक स्टेज व्यू और फाइल मेन्यू है। तो फाइल मेन्यू में जितने भी हम कंट्रोल कर सकते हैं बैकग्राउंड से, यहाँ पे अकाउंट्स भी है आपका कि किस अकाउंट का लॉगिन है, क्या है, प्रोडक्ट लाइसेंस है नहीं है, वो सारी चीज़ें एक्टिवेट है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आप देख सकते हैं। ऑप्शन में आप जाएंगे तो ये सारे ऑप्शंस कंट्रोलिंग सेटिंग्स वगैरह आप यहाँ से अपने Presentation की सेटिंग वगैरह चेंज कर सकते हैं। नाउ हमारा जो नेक्स्ट थिंग है वो है वर्किंग विथ स्लाइड, ठीक है। अभी हमने पिछले जो भी सेक्शन में जो हमने पढ़ा वो था हमारा कि कैसे हम किसी भी स्लाइड का कैसे Presentation क्रिएट करते हैं फ्रॉम स्क्रैच, जो भी जब भी आपके पास कोई भी कंटेंट नहीं हो तब कैसे क्रिएट करते हैं। नाउ हमारा जब आता है कि हम जब अपना Presentation तो क्रिएट कर लेंगे, लेकिन हमें कोई चीज़ वर्क करना हो स्लाइड पे, क्यों बिकॉज क्योंकि जो भी आप Presentation क्रिएट करेंगे वो आपकी स्लाइड पे ही क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो आप मुझे मैं बत, मैं बताऊंगा आपको कि कैसे आप अपने स्लाइड को परफॉर्म कर सकते हैं, कैसे स्लाइड को चेंज कर सकते हैं, कैसे स्लाइड को नेविगेट कर सकते हैं, कैसे स्लाइड को आप सारी चीज़ें मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। तो जो फर्स्ट थिंग है हमारा स्लाइड सेक्शन में, एडिंग एंड रिमूविंग स्लाइड, कैसे हम स्लाइड को ऐड करते हैं, कैसे रिमूव करते हैं। तो चलिए मैं Presentation में आता हूँ यहाँ पे। तो अभी हमारे पास देख रहे हैं कि मेरे पास फाइव Slides हैं, यानी इंसर्टेड है। अगर मुझे सिक्स स्लाइड चाहिए तो मैं क्या करूँगा, होम टैब में जाऊँगा, न्यू स्लाइड पे क्लिक करूँगा और जिस टाइप की स्लाइड मुझे चाहिए मैं वहाँ से उस टाइप की स्लाइड ले लूँगा। देखिए यहाँ पे नाइन Slides हैं, डिफ़ॉल्ट जो नाइन स्लाइड हैं, इनकी अपनी अपनी अलग अलग पर्पस है, लेने का अलग अलग पर्पस है। क्या पर्पस है, मैं एक नया Presentation बना करके आपको दिखाता हूँ। ठीक है, मैं यहाँ पे क्रिएट किया और क्रिएट करने के बाद मैं यहाँ पे देख रहा हूँ कि फर्स्ट जो हमारा एक स्लाइड है, मुझे दूसरा स्लाइड चाहिए। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं इस स्लाइड का नाम है टाइटल स्लाइड। ये क्या कब हम यूज़ करते हैं, जब हमें किसी Presentation का हेडिंग देना हो, ठीक है, टाइटल देना हो, देन हम क्या करते हैं, इस Presentation का, इस स्लाइड का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट जो हमारा है टाइटल एंड कंटेंट स्लाइड। तो मुझे टाइटल एंड कंटेंट स्लाइड चाहिए। इसमें क्या करते हैं कि हमारे पास कोई टाइटल हो और उसका कंटेंट हो, यानी कि उसको कुछ, जैसे मान लीजिए आपको मैंने यहाँ पे लिख दिया कि व्हाट इज़ कंप्यूटर, मैंने अभी पिछले वीडियो में लिखा था ना व्हाट इज़ कंप्यूटर, ठीक है, मैंने व्हाट इज़ कंप्यूटर लिखा, तो यहाँ पे जो टॉपिक हो गया और जो उसकी कंटेंट है वो यहाँ पे आएगी। तो हम कब इस स्लाइड को ले रहे हैं, जैसे जब हमारे पास कोई टाइटल हो और उसका कंटेंट हो। इसी तरह हमारे पास अलग-अलग जो हैं यहाँ पे, जैसे ये सेक्शन हेडर है, जैसे मान लीजिए आपने एक में कंप्यूटर फंडामेंटल पढ़ा दिया, एक में गया आप कंप्यूटर प्रिंटर्स के बारे में बात कर रहे हैं, एक में गया कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के बारे में बात कर रहे हैं, तो सेक्शन अलग-अलग हो गया। पढ़ा तो रहे हैं आप में कंप्यूटर फंडामेंटल है, लेकिन किसी में सॉफ्टवेयर के बारे में पढ़ा रहे हैं, किसी में हार्डवेयर के बारे में पढ़ा रहे हैं, किसी में प्रिंटर्स के बारे में पढ़ा रहे हैं, तो ये क्या अलग-अलग सेक्शन हो गया। तो मैं यहाँ पे लिखा हूँ, लिख दूंगा यहाँ पे कि अबाउट प्रिंटर, ठीक है, इस तरह से। तो ये हमारा सेक्शन हो गया, ठीक है। तो मैंने आपको ही बताया कि कैसे हम स्लाइड ऐड करते हैं, कैसे ऐड करते हैं। अगेन मैं एक बार समराइज कर देता हूँ कि आपको जिस स्लाइड की जहाँ पे इंसर्ट करना है, पहले वहाँ पे ऐसे क्लिक करना होगा ब्लैंक एरिया में, जो लाइन बन जाएगा, और यहाँ पे जाना है न्यू स्लाइड पे, और आपको मुझे अभी चाहिए ब्लैंक स्लाइड, मैंने इंसर्ट कर दिया। मुझे यहाँ पे चाहिए, मैं क्लिक करूँगा न्यूज़ और यहाँ पे मैं जाके क्लिक कर दूंगा, मेरे पास ये आ गया। तो इस तरह से हम अपने Presentation में अपने Slides को लेते हैं। अब रिमूव कैसे करते हैं, जिस भी स्लाइड को आपको रिमूव करने हैं, सपोज जितने भी ब्लैंक स्लाइड हैं, यानी जिसमें कोई भी चीज़ नहीं है, मैं उनको रिमूव करना चाहता हूँ, उसको डिलीट करना चाहता हूँ।
तो सिंपली इस पर क्लिक करें, राइट क्लिक करें और यहाँ पे आपको दिख जाएगा डिलीट स्लाइड। तो ये तो हुआ आपको स्टेप बाय स्टेप। नाउ अगर मुझे इसको करना है तो मैंने एक तरीका बता दिया। Now back space button press कर दीजिए या फिर अपनी इसको सेलेक्ट करके डिलीट बटन प्रेस कर दीजिए। तो इस तरह से हम अपने Slides को ऐड एंड रिमूव करते हैं। नाउ द नेक्स्ट सेक्शन हमारे पास है changing the slide layout. Suppose आपने लिख दिया यहाँ पे कि अबाउट प्रिंटर दिस कंप्यूटर, मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ कि it is an electronic device, ठीक है। मैंने यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस मैंने लिख दिया, ठीक है। और यहाँ पे जैसे कि मैंने मैं चाहता हूँ कि ये जो है मेरा टाइट अभी कौन सा है, ये हमारा है आपका कंटेंट, टाइटल एंड कंटेंट वाला। मैं चाहता हूँ कि नहीं, मुझे इसको रखना है इस तरह से किसी भी दूसरे सेक्शन एंड हेडर वाले में। तो मैंने तो पहले तो इसको अलग रखा था। मैं इसका लेआउट कैसे चेंज करूँगा, सिंपली लेआउट इस पर राइट क्लिक करूँगा और लेआउट पे जाऊँगा और मैं चेंज इसका सेक्शन हेडर कर दूँगा। तो आप देख रहे हैं ऐसा ही चेंज हो गया, सेम इसके जैसा कि मैं इसमें कंप्यूटर फंडामेंटल की बात कर लूँगा, यहाँ पे ऐड प्रिंटर की बात करूँगा। मुझे चाहिए कि ऐड प्रिंटर जो है ये हमारा मेन हेडिंग होना चाहिए, टाइटल होना चाहिए। तो कैसे चेंज करूँगा, मैंने एक तो तरीका बता दिया आपको। दूसरा तरीका यहाँ पे भी आप इसको सिलेक्ट करना है, जिस भी स्लाइड को आपको चेंज करना है पहले उसको सिलेक्ट, देन यहाँ पे लेआउट पे जाना है और यहाँ पे मुझे जाना है टाइटल स्लाइड पे। तो आप देख पा रहे हैं ये टाइटल बन गया। तो उस तरह से हम अपने स्लाइड की लेआउट चेंज करते हैं। Now organising slides into section. अब मैं आपको बात करूंगा कि सपोज आपको मैं यहाँ पे एक फ़ाइल ओपन कर लेता हूँ, नहीं इसी में मैं बताता हूँ कि मुझे मान लो कि मुझे सेक्शन ऐड करने का बेनिफिट्स क्या होता है, कैसे ऐड करते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या दो तीन चार और स्लाइड भी ऐड कर लेता हूँ। जैसे मैंने डुप्लीकेट किया, कंट्रोल डी करके भी आप जितने स्लाइड को सेलेक्ट करेंगे और उसकी डुप्लीकेट बनाना चाहते हैं तो कंट्रोल डी प्रेस कर दीजिए और डुप्लीकेट हो जाएगा। तो अभी हमारे पास टोटल स्लाइड एट है। मैं पहले में बात करूँगा, मैं इसको हटा देता हूँ अभी के लिए फ़िलहाल। मैं इसमें बात करूँगा कंप्यूटर फंडामेंटल जो हमारा है मेन टॉपिक है। तो मैं इसको क्या करूँगा, यहाँ पे जाऊँगा और टाइटल कर दूँगा, सॉरी यहाँ पे नहीं, लेआउट में जा कर के टाइटल कर दूँगा। नाउ मैं यहाँ पे अब जाता हूँ, इसको लेआउट में जा कर के मैं इसको सेक्शन एंड हेडर यानी अबाउट प्रिंटर। नाउ मैं अब बात करूँगा यहाँ पे अबाउट, मैं यहाँ पे बात कर सकता हूँ कि अबाउट प्रिंटर हो गया है, अबाउट अबाउट सॉफ्टवेयर, ठीक है। नाउ नेक्स्ट सेक्शन में मैं बात करने वाला हूँ about hardware and then last things about shortcut your tips and the tricks, ठीक है। मैं इस तरह से बात करने वाला हूँ इस इस पूरे Presentation अपने कन्वर्सेशन के दौरान। देन मैं अब क्या करूँगा कि मुझे मान लो कि मेरे पास मल्टीपल Slides हैं, अभी के लिए तो मेरे पास फाइव हैं, लेकिन मल्टीपल Slides हैं, तो मैं अपने ऑडियंस के फोकस को गेन करने के लिए मैं क्या करूँगा कि इनको ऐड सेक्शन ऐड कर दूंगा। जैसे मैं इस पे अबाउट प्रिंटर जो है, मैं अबाउट प्रिंटर को कॉपी कर लिया सेम नेम देने के लिए और कुछ नहीं। मैं यहाँ पे जाऊँगा, या जो ब्लैंक एरिया है इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर राइट क्लिक करके ऐड सेक्शन आ रहा है, ऐड सेक्शन पे जा करके यहाँ पे मैं क्या करूँगा, उसका नेम दे दूंगा कि ऐड प्रिंटर रीनेम कर दूंगा। तो आप देख पा रहे हैं कि ये जितने भी जैसे ही आप ऐड करते हैं और बॉटम में कोई सेक्स कोई सेक्शन नहीं होता है तो वो पूरे सेक्स डिफाइन जो है वो पूरे सेक्शन के अंडर आ जाता है। देख पा रहे हैं ये सारा। लेकिन जो डिफ़ॉल्ट सेक्शन एबव जो होता है वो डिफ़ॉल्ट सेक्शन अप्लाई हो जाता है। नाउ मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे भी अप्लाई हो, तो एक तरीका तो मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पे सिंपली जाना है, राइट क्लिक करना है, इस तरह सेट कर सकते हैं। लेकिन दूसरा तरीका क्या है कि पहले स्लाइड को सिलेक्ट करें, देन सेक्शन में यहाँ पे होम टैब के अंदर स्लाइड ग्रुप में सेक्शन में आए और यहाँ पे आपको ऐड सेक्शन पे क्लिक कर दीजिए और ऐड सेक्शन पे अबाउट सॉफ्टवेयर कर दीजिए, ठीक है। तो अगर मान लीजिए मैंने अबाउट सॉफ्टवेयर कर दिया, अबाउट प्रिंटर कर दी कर दिया। नाउ मैं अभी जाता हूँ यहाँ पे भी राइट क्लिक करके ऐड सेक्शन पे भी आप क्लिक कर सकते हैं और अबाउट अबाउट हार्डवेयर मैंने कर दिया, इंटर कर दिया। तो इस तरह से मैं अपने सेक्शंस को ऐड कर पा रहा हूँ, आप देख पा रहे हैं add section, very section, add section and मैं इस पर क्लिक किया और ओके कर दिया। तो अभी आप देख पा रहे हैं कि मुझे अपने ऑडियंस को केवल अबाउट सॉफ्टवेयर के बारे में बात करना है, तो मैं अपना हार्डवेयर, अपना tips एंड ट्रिक्स सबको क्लोज कर दूंगा। हमारी ऑडियंस की जो ये हमारा फोकस है वो इस तरह से दिखेगा। और ये भी चीज़ें नहीं, अगर मैं आपको दिखाऊं, एक आउटलाइन मोड होता है हमारे पास, मैं आपको दिखा पाऊँ view tab and then outline mode, outline view, तो आप इस तरह से भी देख सकते हैं कि हमारा जो सेक्शन ऐड करने का जो बेनिफिट्स है वो कितना अच्छा है कि हमें यहाँ पे कंप्यूटर फंडामेंटल, जैसे मैं अभी यहाँ पे ये कर रहा हूँ, वो सारी चीज़ें नेविगेट कर पाता हूँ ईजिली, ठीक है। मैं नॉर्मल व्यू में आता हूँ, वो सारी चीज़ें मैं यहाँ से कर सकता हूँ। डिफ़ॉल्ट सेक्शन ये नेम है, आप इसको सेक्शन को रीनेम भी कर सकते हैं। यहाँ पे गए रीनेम और मैं कंप्यूटर फंडामेंटल मैंने दे दिया और मैंने इस इंटर कर दिया। तो आप इस तरह से अपने सेक्शन को ऐड कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। अब रिमूव करने का क्या तरीका है कि मैंने चाहता हूँ कि मैं दोनों सेक्शन को मैं रिमूव कर पाऊँ, तो मैं यहाँ पे जाऊँगा और रिमूव सेक्शन एंड स्लाइड और रिमूव सेक्शन करूँगा तो केवल सेक्शन रिमूव होगा और स्लाइड नहीं रिमूव होगा। और मैं कंट्रोल जेड करके क्या करता हूँ कि राइट क्लिक और रिमूव सेक्शन स्लाइड कर दूँगा तो सेक्शन भी डिलीट होगा और जो स्लाइड उस सेक्शन के पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर था वो भी डिलीट हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से हम अपने सेक्शन को भी भी रिमूव कर सकते हैं। नाउ मैं सेक्शन पे आऊँगा। जैसे अभी क्या है कि आपके सारे सेक्शन दिख रहे हैं, एक्सपेंड है, तो मैं इसको कोलैप्स करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, किसी भी स्लाइड पे हो आप, वो नो मैटर करता है, सेक्शन पे आइए और कोलैप्स ऑल कर दीजिए। ये कोलैप्स ऑल हो गया। अगर किस आपको एक्सपेंड करना है सभी को तो सेक्शन पे जाएँ और एक्सपेंड ऑल कर दीजिए। अगर आप सेक्शन ये यहाँ पे आए रिमूव ऑल सेक्शन करना चाहते हैं तो रिमूव ऑल सेक्शन एक ही बार में आपका सेक्शन रिमूव हो गया। मैं कंट्रोल जेड किया, वापस से आ गया। ठीक है, तो ये सारा चीज़ आप सेक्शन के अंदर से सारे चीज़ें कर सकते हैं, या फिर नहीं वहाँ से हो रहा है तो आप राइट क्लिक कर भी आपके पास एडिशनल ऑप्शन आ जाती है। ठीक है, आई होप आपको इतना चीज़ क्लियर होगा। नाउ मैं द नेक्स्ट थिंग जो हमारा है रीअरेंजिंग Slides आता है। रीअरेंजिंग Slides का मतलब ये हुआ कि मान लीजिए कि मैं पहले बात करना चाहता हूँ सॉफ्टवेयर का और हार्डवेयर का, देन प्रिंटर का, तो मैं इसको कैसे चेंज करूँगा, कैसे इसकी ऑर्डर चेंज करूँगा। सिंपल क्या करना है, सेलेक्ट करना है इसको और ड्रैग करना है, क्लिक करके ड्रैग करके हार्डवेयर के पास नीचे छोड़ देना है। ये देखिए अभी अबाउट प्रिंटर भी हमारा क्या है, अबाउट प्रिंटर सेक्शन नहीं आया, केवल स्लाइड आया। तो मैं क्या करूँगा, सेक्शन को पकड़ूंगा और मैं यहाँ पे ला करके रख दूंगा। अगर आप स्लाइड को केवल लेकर के आएंगे तो स्लाइड आ जाएगा, सेक्शन नहीं आएगा। तो मुझे क्या करना है, सेक्शन के साथ लाना है, तो मैं इस तरह से इसको ला दूंगा। अगर मान लीजिए अभी आपके पास यहाँ पे मल्टीपल Slides हैं, जो मेरे पास टोटल फाइव है, अगर आपके पास टेन हो, ट्वेंटी हो, थर्टी हो, तो कैसे आप करेंगे? उस, उस टाइम आप क्या करेंगे, जाएंगे व्यू टैब में और देन स्लाइड शॉर्टर व्यू में जाएंगे। अभी आप देख पा रहे हैं कि आपके सारे सेक्शंस में एक एक स्लाइड पड़े हुए हैं। ठीक है, तो मैं इनको यूज़ करने के लिए, मैं इनको ऑर्डर चेंज करने के लिए, अभी प्रिंटर आया, मैं चाहता हूँ कि नहीं नहीं प्रिंटर मुझे ऊपर ही चाहिए, तो मैं यहाँ पे जाऊँगा, प्रिंटर ओपन रख दूँगा। ठीक है, हार्डवेयर के ऊपर चला गया। मैं चाहता हूँ कि नहीं नहीं ये सॉफ्टवेयर के ऊपर भी चाहिए, तो मैं इसको पकड़ूंगा और सॉफ्टवेयर के ऊपर ले जाकर रख दूंगा यहाँ पे।
तो इस तरह से हम अपने Slides को रीअरेंज करते हैं और सॉर्ट करते हैं। आई होप आपको क्लियर होगा ये। Now adding picture to a slides, ये द मेन इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कि हम अपने स्लाइड में कैसे कोई कंटेंट को ऐड करें। ठीक है, मैं अभी प्रिंटर का एक यहाँ पे इमेज ऐड करने वाला हूँ। तो देखिए मैं पहले क्या चाहता हूँ कि मैं इसमें एक स्लाइड ऐड करूँ। यहाँ पे मैं जाऊँ और यहाँ पे मैं ऐड करूँ, यहाँ पे क्लिक करूँगा प्रिंटर, और प्रिंटर का मैं यहाँ पे एक फ़ोटो लगाना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं छोटे-छोटे आइकन्स बने हुए हैं। ये क्या करते हैं कि ये कमांड्स ही हैं जो कि आप इंसर्ट में जाकर के, पिक्चर में जाकर के पिक्चर लेकर के आएंगे। मैं इस पिक्चर पे यहाँ पे देखिए कुछ बना हुआ है सर्च, यानी स्टॉक इमेज। यहाँ पे कंप्यूटर बना हुआ है, यानी कि आपका लोकल फाइल्स। ठीक है, तो मैं चाहता हूँ यहाँ पे देखिए थ्री डी मॉडल्स वगैरह हैं, तो मैं चाहता हूँ कि स्टॉक इमेज पे जाऊँ और मैं कोई सर्च करके यहाँ से इमेज लेकर के आऊँ। तो जैसे मैंने यहाँ पे लिखा प्रिंटर, अभी इमेज हमें नहीं मिला बिकॉज ये इमेज यहाँ पे नहीं मिल रहा है, तो मैं कुछ नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आप जाएं पिक्चर में, पिक्चर में और यहाँ पे ऑनलाइन पिक्चर पे क्लिक कर दीजिए। ऑनलाइन पिक्चर ये गूगल बिंग के थ्रू जो हमारा ब्राउज़र है उस वहाँ से नेविगेट हो गया। मैं यहाँ पे सर्च करूँगा प्रिंटर और मैंने सर्च किया तो हमारे पास मल्टीपल तरह के प्रिंटर्स आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। It take few minutes, few seconds, थोड़ा सा लोड होने में टाइम लगेगा। अब देखिए आप डिफरेंट टाइप्स के प्रिंटर्स के आपके फ़ोटोज़ आ गए। तो मैं कोई सा भी प्रिंटर जो थोड़ा सा ऐसा लंबा टाइप का हो उसको ले लूँगा। मैंने किया इंसर्ट, ये देखिए हमारे पास क्या आ गया, ये प्रिंटर का फ़ोटो आ गया, राइट। मैं उसको कर देता हूँ थोड़ा बड़ा। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, अपने स्लाइड में पिक्चर को इंसर्ट कर सकते हैं। ठीक है, अगर मैं अगेन एक स्लाइड लेता हूँ सेम टाइप का टाइटल, जैसे मान लीजिए मुझे और दूसरा प्रिंटर चाहिए, ठीक है, आप यहाँ पे मेरे पास दूसरा प्रिंटर चाहिए तो मैं स्टॉक इमेज से ही देखता हूँ कुछ अगर मिल जाए, जैसे कोई भी पिक्चर हो यहाँ पे मैं उसी को ले लेता हूँ, जो भी इमेज है, इंसर्ट। तो मैं यहाँ पे बनाना चाहूँगा कि it is very fast printer, तो मैं यहाँ पे टाइम शो कर दिया।
टाइम शो कर दिया। तो इस तरह से हम अपने पिक्चर्स को ऐड करते हैं, अपने स्लाइड में पिक्चर को ऐड करते हैं। एक तो जो थिंग था क्लिप आर्ट। क्लिप आर्ट क्या होता है कि ऐसे छोटे छोटे आइकन्स जो आप अपने पिक्चर्स में ऐड करना चाहते हो। तो मैं अब जाता हूँ सॉफ्टवेयर में और मैं एक ये लेता हूँ और यहाँ पे मैंने लिखा सॉफ्टवेयर एंड मैं यहाँ पे जा कर के क्लिप आर्ट कैसे आऊँगा, इंसर्ट, और यहाँ पे आप देखेंगे हाँ, क्लिप आर्ट जो होता है वो 2007 वर्जन में डायरेक्ट ऑप्शन यहाँ पे आता था क्लिप आर्ट का, लेकिन यहाँ पे क्लिप आर्ट के जगह आइकन्स आते हैं। तो मैं आइकन्स पे क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं कुछ भी जो सॉफ्टवेयर है, मैं सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर नहीं आ रहा है तो मैं यहाँ पे ऐस कुछ ऐसा टाइप कर लेता हूँ जो थिंकिंग अबाउट माइंडसेट का हो। इस तरह से मैंने इंसर्ट कर दिया। तो ये देखिए आ गया। तो इस तरह से हम क्लिप आर्ट्स और पिक्चर्स को ऐड करते हैं। मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा यहाँ पे कि जो भी चीज़ें वो कुछ भी हो, picture, object, clip art, three D model, chart, anything which you want to bring in your presentation, तो आपको उस चीज़ों के लिए सी केवल और केवल इंसर्ट टैब्स के अंदर जाना होगा। दैट मीन्स कि अगर कोई भी बाहर से एक्सटर्नल चीज़ हो और उसको आप अपने Presentation के अंदर लाना चाहते हैं तो एक ही उसका वे है, वो उस रास्ते का नाम है इंसर्ट। इंसर्ट टैब ही है जो कि कोई भी चीज़ों को आपको अपने Presentation में ले करके आ सकते हैं। ठीक है, तो अब मैं बात करता हूँ यहाँ पे कि अलाइंग ऑब्जेक्ट यूजिंग गाइड्स। तो देखिए मैंने यहाँ पे एक फ़ोटो लगाया, मैं और भी फ़ोटो यहाँ पे इंसर्ट करना चाहूँगा कि मैं एक और पिक्चर इंसर्ट कर लूँ, स्टॉक इमेज, ऐसे रैंडम मैं इमेज सेलेक्ट कर रहा हूँ दो तीन, ठीक है, दो तीन इमेज मैं इंसर्ट कर रहा हूँ। इंसर्ट मैंने कर दिया यहाँ पे, ये हमारे पास दो तीन तरह के इमेज आ गए। अब जैसे देखिए मैंने आपको स्टार्टिंग में ही ग्रिड्स एंड गाइड्स का बताया था। तो गाइड्स क्या होते हैं प्रॉपर, ये मैं आपको अभी बता रहा हूँ कि आप गाइड्स को यूज़ करके, ग्रिड्स को यूज़ करके आप जो आपका ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट इन द सेंस जो आपका पिक्चर वगैरह इंसर्ट किए हैं वो उसको कैसे अलाइन कर सकते हैं। अभी देखिए आप जाएंगे तो हमें ये रेड का इमेज इमेजनरी लाइन शो कर रहा है कि इसकी डिस्टेंस कहाँ पे किसके पर्टिकुलर चीज़ें का है, ठीक है। तो ये हमें इस तरह से शो करता है। ना मैं कहता हूँ कि व्यू में जाएं और यहाँ पे गाइड शो कर दें। अभी देखेंगे गाइड, तो मैं क्या कर सकता हूँ कि इस गाइड के ऊपर रख दिया इस लाइन को इस पोजीशंस पे। मैं अब ये इमेज भी चाहता हूँ कि इसी की आ, ये बाउंड्री में हो, इसको मैं छोटा करना चाहूँगा। तो आप देखेंगे कि जैसे ही इस इमेज के बराबर आएगा तो ये इसके पार्ट में आने तक छोटा हो जाएगा। इसकी भी क्या हो गई, बेस लाइन सेम हो गई। ठीक है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बेस लाइन सेम हो रही है। मैं थोड़ा सा एडजस्ट करना चाहूँगा इसको, सेम हो गया। मैं इसको भी चाहता हूँ इस छोटा करके यहाँ पे लगाना, तो मैं इसको लगाऊंगा और यहाँ पे ये हो गया। अब आप देख ही पाएंगे कि इसकी जो इस आ, फोटो और ये फ़ोटो और ये फ़ोटो, इन दोनों यहाँ पे जो बीच में डिस्टेंस है वो क्या है, अनइक्वल है। तो मैं जैसे ही इसको अपने राइट तरफ ड्रैग करूँगा और जब भी इसकी जो बाउंड्रीज़ है, जो स्पेस है वो इक्वल होंगी, ऑटोमेटिक वहाँ पे रेड ये बार आ जाएगा। देख पा रहे हैं अभी आप, दोनों तरफ बराबर आ रहा है। यहाँ पे क्यों आ रहा है मुझे नहीं पता, बट यहाँ पे देखें आप दोनों बीड में अगर जैसे ही इसकी जो स्पेसिंग हुई और वो इक्वल हुई, वो ये रेड शो कर दिया। ठीक है, इस तरह से मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं, यहाँ पे ये शो हो गया। तो इस तरह से हम अपने ग्रेड्स को, गाइडलाइंस को यूज़ करके, गाइड्स को यूज़ करके अपने ऑब्जेक्ट को हम अलाइन करते हैं। नाउ द नेक्स्ट है कि formatting and adding effects to a picture. जब मान लीजिए कि आपको आपने पिक्चर ऐड कर दिया, आप कोई इस पिक्चर पे फॉर्मेटिंग और कोई इफ़ेक्ट ऐड करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे? तो उसके लिए मैं एक और पिक्चर इंसर्ट करना चाहूँगा स्टॉक इमेज से, और मैं एक पिक्चर ऐसा जिसमें कि मॉडल जो है हमारा फोकस में हो। सॉरी ये नहीं आ पाएगा, जस्ट अ सेकेंड, मैं ये लेता हूँ, मैं इंसर्ट करता हूँ। मैंने इंसर्ट किया और ये छोटे एक बच्ची की जो फ़ोटो है मैंने इसको लेकर के आया। सपोज़ अभी देख रहे हैं इसका कलर कैसा है। मैं चाहता हूँ कि ये फ़ोटो तो सेम रहे बट इस पर कुछ इफ़ेक्ट हो, जैसे कलर चेंज करना। तो आप फ़ोटो की इफ़ेक्ट जो है वो कैसे चेंज करेंगे, पिक्चर फॉर्मेट में जाएंगे। यहाँ पे जैसे देखें, ये जो अभी देख रहे हैं अभी हमारे पास शेप आ रहा है। मैं बाहर क्लिक कर दिया, हमारे पास कुछ एडिशनल टैब्स ओपन नहीं हो रहे हैं। मैं जैसे ही इस पिक्चर पे क्लिक करूँगा तो हमारे पास पिक्चर फॉर्मेट टैब एक ओपन हो रहा है। इस तरह जो टैब्स जब कंटेंट आपका हो उसको सिलेक्ट करने के बाद ओपन होता है, वैसे टैब टैब को हम कॉन्टेक्सचुअल टैब बोलते हैं। आपको अंडरस्टैंड होना चाहिए कि हम कैसे टैब बोलते हैं, कॉन्टेक्सचुअल टैब बोलते हैं। तो मैं सेलेक्ट किया पिक्चर, हम गया, मैंने गया पिक्चर फॉर्मेट में, देन गया कलर पे। यहाँ पे आपको मल्टीपल कलर हैं, जैसे होवर करेंगे उस कलर में, उस कलर स्कीम में वो आपका चेंज होता जाएगा। ठीक है, ऑब्जेक्ट वही है। और ये आपका है टेम्परेचर टोन, ठीक है, कलर टोन, यहाँ पे सेचुरेशन आप देख रहे हैं वही पिक्चर है, बट उसमें जो कलर है थोड़ा सा शार्पनेस हो गई, ठीक है वो। नाउ मैं अभी जाता हूँ यहाँ पे करेक्टनेस में, तो ये जो है आपका ब्लरिस्ट है, ब्राइटनेस है, ये शार्पन टू सॉफ्टन है। इधर आप जाओगे और इधर आप रहोगे तो ये आपका है शार्प एरिया और ये आपका सॉफ्टन है। ये इधर आओगे आप, ब्राइटनेस आपका अलग अलग, देखिए ब्राइटनेस घट गया, ठीक है, इस तरह से। और आर्टिस्टिक इफेक्ट में आप आओगे तो इस तरह से यहाँ पे आप ब्लरी वगैरह ये सब चीज़ें शो कर पाते हो। मैंने भी सिलेक्ट किया तो ये हमारा जो पिक्चर है वो ब्लर दिखेगा, यहाँ पे ये इस तरह से ग्लासी इफेक्ट दिखेगा पिक्चर। ये भी अप्लाई नहीं हो रहा है, थोड़ा सा टाइम ले रहा है। अभी देखिए आप यहाँ पे ये ऑप्शन है, ये थोड़ा सा टाइम वेट कर रहा है, इस तरह से ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे आप जाएंगे तो जो ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं, जैसे यहाँ पे निगेटिव टाइप का, तो इस तरह से आप अपने पिक्चर्स पे कोई भी अप्लाई इफेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे आप सपोज डैट मैंने अभी सारे चीज़ें अप्लाई कर दिया, सपोज डैट मैंने इस पे इसके पिक्चर पे ये अप्लाई कर दिया, नहीं हो रहा है, अप्लाई हो गया। नाउ मैं चाहता हूँ कि जो हमारा ओरिजिनल फ़ोटो था जैसा था वैसा हो जाए, तो मैं क्या करूँगा, रीसेट पिक्चर, यानी कि जैसा ओरिजिनल मेरा पिक्चर था वह वैसा पिक्चर हो जाए, तो रीसेट पिक्चर मैंने कर दिया। आप पिक्चर के ऊपर कोई बॉर्डर्स वगैरह सेट करना चाहते हैं, कोई अच्छा सा फील देना चाहते हैं, ठीक है, इस तरह से कोई बॉर्डर लगाना चाहते हैं, कोई भी चीज़ है कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है टोटली, ठीक है। कोई इफेक्ट्स वगैरह, जैसे मैंने चाहा कि मैं इफेक्ट यही लेना चाहता हूँ, बट इसकी जो बॉर्डर का कलर है वो क्या चाहता हूँ, मैं चेंज करना चाहता हूँ, yes you can do it, कर सकते हैं आप, मैंने चेंज कर लिया, ठीक है, इस तरह से तो आप टोटल चीज़ें कस्टमाइज कर सकते हैं। ना एक और चीज़ आता है रिमूव बैकग्राउंड। रिमूव बैकग्राउंड जैसे ही मैं करूँगा तो हमारे पास क्या होता है कि जो ब्लू पिंक एरिया है वो रिमूव हो जाएगा और जो आ, आ, ये पिंक, पिंक नहीं है वो क्या हो जाएगा आपका रह जाएगा। तो मैं कीप चेंज करता हूँ तो अभी देखिए ऑब्जेक्ट मेरा रह गया और ये चला गया। तो ये अच्छा फीचर है PowerPoint में कि आपको अगर बैकग्राउंड जो है वो डिसेंट हो, मतलब साफ थोड़ा सा नॉट अब मल्टीपल कलर्स हो, अलग सिंगल कलर है तो आप उसको इजीली रिमूव कर पाते हैं, ठीक है, इसके लिए वो फीचर दिया हुआ है। नाउ अंडरस्टैंडिंग ऑब्जेक्ट लेयरिंग, अब मैं बात करूंगा कि ऑब्जेक्ट लेयरिंग क्या है। जैसे अभी आप देखेंगे कि हमारे पास यहाँ पे, मैं इस पिक्चर को रीसेट करता हूँ, कैसे करूँगा, यहाँ पे जा करके जैसे पिक्चर, अभी हमारे पास टोटल देयर आर फाइव इमेज हैं। मैं इस सभी इमेज को इसमें सभी इमेज को इनको मैं क्या करता हूँ, एक दूसरे के ऊपर रखता हूँ या फिर एक जगह पे कलेक्ट करता हूँ, यानी कि मेरी कलेक्टिंग पॉइंट क्या है, ये है। तो मैं अभी जाता हूँ यहाँ पे, इसको भी मैंने ला के रखा, ठीक है, मैंने इसको भी ला करके रखा और मैंने इसको भी ला करके रखा, मैंने इसको थोड़ा सा छोटा कर दिया, इसको भी मैंने छोटा कर दिया, इसको भी मैं थोड़ा थोड़ा छोटा करता हूँ ताकि सारे फोटो मुझे दिखता रहे। अब देखिए कि जैसे ही मैं इस पिक्चर को यहाँ पे लेकर के आऊँगा तो इसको जब मैंने लास्ट में लाया तो ये मुझे सबसे टॉप पे होना चाहिए, ठीक है ना। लेकिन ये क्या जा रहा है, इसके बैकग्राउंड में जा रहा है। इसका रीज़न क्या है, अगर मैं आपसे पूछूं इसका रीज़न क्या है, इसका सिंपल रीज़न ये है कि जिस तरह से आप अपने पिक्चर को इंसर्ट करते हैं या कोई भी ऑब्जेक्ट अपने PowerPoint में इंसर्ट करते हैं, उनकी लेयरिंग जिस तरह से आपका डिश होता है कि आप एक एक डिश रखें और दूसरा जब रखेंगे तो जो पहले वाला था वो सबसे लास्ट में जाएगा, यानी कि सबसे नीचे रहेगा, दूसरा वाला उसके ऊपर, जब थर्ड आप रखेंगे तो वो उसके ऊपर रहेगा। तो इस तरह से आपकी ऑब्जेक्ट की लेयरिंग होती है। लेकिन हमारे पास फीचर भी है कि हम उस लेयरिंग को एडजस्ट एंड रिमूव भी कर सकते हैं। सपोज़ मुझे इस जो चाइल्ड की फ़ोटो है इनको सबसे बैकग्राउंड में रखना है, तो कैसे रखूँगा? मैं सिंपली पिक्चर फॉर्मेट में जाऊँगा और यहाँ पे जाने के बाद मैं यहाँ पे ऑप्शंस मिल रहे हैं अरेंज का। अरेंज में जाने के बाद ब्रिंग फॉरवर्ड, सेंड बैकवर्ड दो ऑप्शंस हैं। मैं ब्रिंग फॉरवर्ड करूँगा तो कोई भी ऑब्जेक्ट जो सबसे लास्ट में है, जैसे मैं यहाँ पे देखूँगा इसका लास्ट जो हमारा है, ये जब मैं ब्रिंग फॉरवर्ड करूँगा तो ये सबसे लास्ट में है तो सबसे टॉप में आते जाएगा स्टेप बाय स्टेप, मतलब एक एक फ़ोटो के टॉप पे आते जाएगा। जैसे मैं देखिए ब्रिंग फॉरवर्ड करूँगा, एक टॉप आया, दूसरा टॉप आया, तीसरा टॉप आया, चौथा, यानी पांच इमेज है तो इस चार बार आया। लेकिन मुझे डायरेक्ट इसको सेंड करना है पीछे, यानी स्टेप बाय स्टेप, तो मैं इसको कर दूंगा पीछे। लेकिन मैं चाहता हूँ कि मुझे जब इसको टॉप में ही चाहिए तो मैं send backward step by step क्यों करूँ, डायरेक्ट क्यों नहीं करता कि मैं इसको ये टॉप पे आ जाए, तो वो भी कर सकते हैं। ड्रॉप डाउन बटन पे क्लिक कीजिए और सेंड बैकवर्ड यानी सबसे पीछे चला जाएगा, और ड्रॉप डाउन करके ब्रिंग फ्रंट कीजिए, यानी कि ब्रिंग फॉरवर्ड वाले ऑप्शंस में ड्रॉप डाउन पे क्लिक करके ब्रिंग टू फ्रंट कर दीजिए, डायरेक्ट ये टॉप पे आ जाएगा। तो इस तरह से हम अपने ऑब्जेक्ट की अरेंजमेंट करते हैं। जैसे मैं चाहता हूँ कि पीछे है तो ये आगे लाने के ब्रिंग फॉरवर्ड, मैं यह चाहता हूँ कि ये यहाँ पे है, ये यहाँ पे है, ये अब इस जो चाइल्ड वाला फोटो है तो सबसे बैकग्राउंड में चला जाए, क्लिक और सेंड टू बैक, ये चला गया। तो इस तरह से हम अपने ऑब्जेक्ट की लेयरिंग को समझते हैं और अरेंज करते हैं।
Now remove the background of the picture, ये ऑलरेडी मैंने आपको बता रखा है, लेकिन एक बार मैं और बता देना चाहता हूँ कि इंसर्ट, आप कोई भी मैं पिक्चर यहाँ पे लाता हूँ, ऑनलाइन पिक्चर, जैसे यहाँ पे मैं गया और मैं यहाँ पे इस एप्पल का लेता हूँ और मैंने इंसर्ट किया, ठीक है। और जैसे ही मैंने इंसर्ट किया यहाँ पे ये थोड़ा सा फ्यू सेकेंड्स टाइम लेता है टू डाउनलोड होने के लिए और इंसर्ट हो जाता है ऑटोमेटिक। नाउ मुझे इस पिक्चर में एप्पल के बैकग्राउंड्स को रिमूव करने हैं, तो मैं क्या करूँगा, सिंपल जैसे ही पिक्चर आप इंसर्ट करते हैं आपके पास already picture format tab open हो जाता है। आप जाएंगे पिक्चर फॉर्मेट में, रिमूव बैकग्राउंड पे क्लिक करेंगे। अभी देखिए ये सिंपल बैकग्राउंड था इसलिए इसने प्रॉपर इसको सेलेक्ट कर लिया। और क्या है कि अगर आप चाहते हैं कि कोई एरिया जो है आपका रखना है, जैसे मैं यहाँ पे keep to mark area जो कीप, मैंने कि मैं रखना चाहता हूँ, तो मैं सिंपली इसको क्लिक करके और यहाँ पे लाइन क्लिक कर दूंगा। देखिए प्रॉपर लिया। जब मैं चाहता हूँ कि ये वाइट वाला है इसको रिमूव करना है, तो मैं करूँगा मार्क एरिया टू रिमूव पे क्लिक और थोड़ा सा ला करके इस पर क्लिक कर दूंगा, थोड़ा सा इस पर ला के भी क्लिक कर दूंगा, तो ये एडजस्ट हो गया। नाउ मैं करूँगा कीप चेंज। देखिए इस एप्पल की कितनी बढ़िया से इसने बैकग्राउंड रिमूव कर दिया, पूरा का पूरा ट्रांसपेरेंट बना दिया। तो उस तरह से हम अपने पिक्चर्स को बैकग्राउंड भी रिमूव करते हैं। Use the eye draw eye dropper tool. ये आई ड्रॉपर टूल क्या होता है मैं आपको बता रहा हूँ। सपोज़ मैं यहाँ पे आता हूँ इस चाइल्ड वाली फ़ोटो को लेकर के, मैं बाकी का फ़ोटो इसको मैं कंट्रोल एक्स करता हूँ और मैं यहाँ पे कोई एक नया स्लाइड ऐड करता हूँ। पहले यहाँ पे हाँ, ब्लैंक स्लाइड मैंने ब्लैंक लिया और यहाँ पेस्ट किया। नाउ मैं इसको थोड़ा बड़ा करता हूँ। सपोज मुझे मैंने कोई शेप ऐड किया, मैं अपनी Presentation में कोई शेप ऐड किया, ठीक है। मैं एक और शेप ऐड करना चाहूँगा यहाँ पे सर्कल, जस्ट मैंने ऐसे शेप दो ऐड किया, दो शेप ऐड किया, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि इन शेप की जो आप आ, कलर है वो इसी पिक्चर से, पिक्चर में से कोई कलर रहे। जैसे मैं चाहता हूँ कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इसके हैंड में ये बॉक्स है, ठीक है, ये रेड कलर का, मैं इसका कलर लेना चाहता हूँ। इस कलर को मैं कैसे पहचानूंगा कि ये सेम एग्जैक्ट कलर इस पे अप्लाई हो, तो मैं कुछ नहीं करूँगा, मैं सिंपल सा है सेलेक्ट करूँगा अपने शेप को। मैं जाऊँगा शेप फॉर्मेट में। अब मैं शेप फॉर्मेट का कलर कैसे चेंज करूँगा, शेप फिल में जा करके, शेप फिल में जाऊँगा और यहाँ पर मैं जाऊँगा आई ड्रॉपर है, आई ड्रॉपर, और मैं जाऊँगा तो ये देखिए आप जो मैं जिस ड्रॉपर जहाँ पे रखूँगा वो सा कलर हमें मैग्नीफाई में ये दिखेगा। तो मैं जाता हूँ इसके यहाँ पे देखेंगे ये रेड आ गया, मैं क्लिक कर दिया, हो गया।
सिंपल है। मैं गया आउटलाइन में, मैं इसका आउटलाइन चाहता हूँ कि जो आउटलाइन का कलर हो मैं उसका आई ड्रॉपर अगेन लेता हूँ और इसके आई ड्रॉपर मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि इसका पेन का ये ब्लैक वाला हो, ये ब्लैक हो गया। अगर आपको नहीं समझ में आया तो मैं इसका थोड़ा सा आउटलाइन को बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको अंडरस्टैंड हो कि ये चेंज हुआ है। मैं अगेन गया, आई ड्रॉपर लिया और ना मैं इस टाइम ये ग्रीन लेता हूँ, हो गया, चेंज हो गया। तो इस तरह से हम आप अपने आई ड्रॉपर का यूज़ करके अपने ऑब्जेक्ट वगैरह का कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं। अगेन मैं आई ड्रॉपर लिया और मैं इस टाइम ये लिया, तो इस तरह से आप चेंज कर सकते हैं। ठीक, आई होप आपको ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। Now adding content to your slide, कि हम अपने स्लाइड में जो कंटेंट ऐड करेंगे उनको कैसे ऐड करेंगे, कैसे फॉर्मेट करेंगे, कैसे अलाइन करेंगे, सारा चीज़ें। Now working with bullet points, अभी आपको दिखाया मैंने यहाँ पे जो लास्ट थिंग है कि सपोज दैट कंप्यूटर फंडामेंटल आप गए, यहाँ पे अब आपने ऐड किया ये टाइटल एंड कंटेंट, आप अपने अब बता रहे हो व्हाट इज़ कंप्यूटर, ठीक है, व्हाट इज़ कंप्यूटर आपने बताया। लेकिन मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे ऐड करके दिखाना चाहूँगा इससे पहले थोड़ा सा कि आप ना, मैं यहाँ पे गया section collapse all tips and tricks की मैं आया यहाँ पे कि आप ना Presentation तो आप क्रिएट कर ही कर ही पाते हैं स्क्रैच से कभी जैसा भी, लेकिन आप एक और Presentation क्रिएट कर सकते हैं from slide and slide from outline से। जैसे मैं यहाँ पे दिखाऊंगा आपको, मैंने पहले से एक डॉक फाइल बना रखा है, यानी कि वर्ड फाइल, और मैं यहाँ पे जाता हूँ कंप्यूटर फंडामेंटल और इंसर्ट करता हूँ। जैसे ही मैं ये इंसर्ट करूँगा तो हमारा जो भी कंटेंट एम एस वर्ड के फाइल में होगा वो सारा का सारा यहाँ पे आ गया। ठीक है, मैं आपके लिए पर्पस नहीं बनाया था, तो मुझे इसमें बस ये था कि कैसे कैसे फर्स्ट डेज क्या क्या आपको बताने हैं वो सारी चीज़ें। तो सपोज दैट मैं इसको कॉपी करता हूँ और मैं कंप्यूटर फंडामेंटल में आता हूँ और यहाँ पे आकर के मैं इसको पेस्ट किया। ठीक है, और पेस्ट करने के बाद और मैं क्या करता हूँ कि सेम स्लाइड को मैं डुप्लीकेट करता हूँ और यहाँ पे आपको मैं पहले करता हूँ आपकी कौन सी अंडरस्टैंडिंग अच्छी लग रही है, बुलेट्स वाली और या अनबुलेट वाली, बुलेट्स वाली। ठीक है, तो बुलेट हम कैसे ऐड करते हैं मैं आपको वो बताना चाह रहा था, इसलिए मैंने ये कंटेंट ऐड किया। तो मैं यहाँ पे सिंपल जाता हूँ टाइटल एंड कंटेंट। मैं सपोज दैट आपको मैं यहाँ पे कोई आप लिस्ट बना रहे हो, कोई टेबल बना रहे हो, जैसे मैंने अब यहाँ पे आपको ऐड किया मैं यहाँ पे गया और मैंने ऐड किया लिस्ट ऑफ आइटम, या मैं यहाँ पे अगर लिस्ट ऑफ आइटम ना बताऊँ तो मैं प्रिंट टाइप्स ऑफ प्रिंटर बता सकता हूँ आपको, टाइप्स ऑफ, ठीक है। तो प्रिंटर में भी अलग-अलग तरह के प्रिंटर्स होते हैं, जैसे कि आ, कोई आ, हमारा जो प्रिंटर है वो दो तरह कैटेगरी में डिवाइड है। जैसे पहला हमारा होता है इम्पैक्ट प्रिंटर और दूसरा जो होता है हमारा non impact printer. Non impact non impact printer जो होता है ये होता है। अब जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे गया और मैं यहाँ पे बुलेट पॉइंट्स लगाऊँ, यहाँ पे होम टैब, पैराग्राफ, बुलेट, मैंने बुलेट लगा दिया। आप बुलेट यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं। अगर आप ये बुलेट लगा, आपको चाहिए ये बुलेट लगाना या बुलेट, ये बुलेट, कोई भी बुलेट यहाँ पे लगा सकते हैं। अगर आपको और भी ऑप्शन चाहिए, बुलेट या नंबर में जाइए, इनकी जो साइज है वो भी डिक्रीज, जैसे मैंने ये लगाया और इसका मुझे साइज़ हंड्रेड परसेंट न करके मैं यहाँ से स्मॉल भी कर सकता हूँ। मैंने गया और ओके कर दिया, तो अभी देखिए छोटा हो गया। पहले क्या आ रहा था, ये बड़ा आ रहा था, मैं अब देखिए बड़ा आ रहा है, लेकिन अब मैं कंट्रोल जेड करके दिखाऊँ आपको, ये तो छोटा आएगा, ठीक है। यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो सपोज that मैंने ये बुलेट पॉइंट्स सिंपल सा वाला लगाता हूँ। मैं आपका बात करना चाहता हूँ कि इम्पैक्ट प्रिंटर के अंदर कौन-कौन से प्रिंटर आते हैं, नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के अंदर कौन-कौन से आते हैं, ठीक है। तो आ, मैं जैसे ही इंटर प्रेस करूँगा ऑटोमेटिक ये लेवल वन में है, मुझे बाहर जाना है यानी कि इसके अंदर में आना है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और ये देखिए बुलेट पॉइंट्स ये दिखेगा। तो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के अंदर आता है डेजी will, Daisy wheel printer जो आपका आता है डेजी व्हील, ये आपका क्या है इम्पैक्ट प्रिंटर है, जो कि आप स्टेशन वगैरह में देखते हैं उस तरह से, या ड्रम प्रिंटर, इसको और एक है ड्रम प्रिंटर। अब मैं इसके अंदर बात करता हूँ तो मैं अगेन टैब प्रेस करूँगा और मैं बात करूँगा जैसे लेज़र प्रिंटर, लेज़र प्रिंटर, ठीक है। तो ये सब का क्या है कि आप इस तरह से बुलेट पॉइंट्स ऐड कर सकते हैं और ये आपको कंटेंट को ब्यूटीफाई करता है। अगर मैं बात करूँ कंट्रोल ए किया मैंने और यहाँ पे जाकर के मैं कोई और बुलेट्स यूज़ कर रहा हूँ तो आप देख पा रहे हैं वो सारे बुलेट्स इस तरह में यूज़ हो रहे हैं, ठीक है। आप ये तो हमारा था कि आप कैसे बुलेट पॉइंट्स यूज़ कर रहे हैं जो कि बुलेट हैं। नंबरिंग बुलेट भी होता है, दो तरह के बुलेट्स होते हैं, एक होते हैं बुलेट जो डिज़ाइंस वाले होते हैं और एक नंबर बुलेट्स होते हैं जो कंटिन्यू कंटिन्यू काउंटिंग वाले होते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे कि जस्ट कैसे कैसे ये हमारा टोटल का टोटल ये अलाउड यहाँ पे हो रहा है।
ठीक है। नाउ मैं बात करता हूँ again using outline modes to edit content. Outline mode क्या होता है मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, लेकिन एक बार और मैं बता दूँगा, कोई इशू नहीं है। मैं यहाँ पे जा रहा हूँ व्यू टैब में and then outline view. Outline view में मुझे इस टाइप्स ऑफ प्रिंटर वाले स्लाइड के बाद एक और हमारा ऐड करना है। क्या करना है ऐड? स्लाइड ऐड करना है। तो मैं जस्ट इंटर प्रेस करूँगा, देखिए हमारे पास स्लाइड ऐड हो गया। ठीक है, स्लाइड ऐड हो गया। मैं यहाँ पे आके इंटर प्रेस करता हूँ, हमारे पास ये कंटेंट मैं ऐड कर सकता हूँ। कंटेंट यानी कि जो मैंने लेज़र प्रिंटर लिखा था, यहाँ पे एक और प्रिंटर का भी नाम लिख सकता हूँ, मुझे याद नहीं आ रहा, प्रिंटर मैंने लिखा, वो प्रिंटर यहाँ पे टाइप हो रहा है। लेकिन जैसे ही मैं इंटर आया, मैं शिफ्ट टैब बाहर आऊँगा, एक स्टेप दो स्टेप। अब देखिए मैं कहाँ पे आ गया, एक स्लाइड लेकर के आ गया। तो इस तरह से हम अपने आउटलाइन मोड में भी Presentation में स्लाइड को ऐड कर सकते हैं और रिमूव कर सकते हैं। रिमूव करने का तरीका क्या है, सिंपली यहाँ पे क्लिक कीजिए, जिस भी स्लाइड को आपको रिमूव करना है रिमूव कर दीजिए। ठीक है, यहाँ पर क्या है, कंटेंट ये रिमूव हुआ और देन यहाँ पे स्लाइड रिमूव हो गया। मुझे इस ब्लैंक है, इसको मैंने क्लिक किया, रिमूव कर दिया मैंने। ठीक है, इस तरह से आप सारी चीज़ों को कर सकती हैं। ठीक है, तो मैंने अभी हमारा आउटलाइन मोड नॉर्मल मोड पे आ गया, नॉर्मल मोड हो गया हमारा। Now formatting text and creating word art. जैसे मैं बात करूं कि अभी देखिए ये सारे कंटेंट हमने तो ऐड कर दिया, लेकिन हमारा कंटेंट कुछ अट्रैक्टिव नहीं लग रहा है। तो मैं इस जो हमारा हेडिंग है मैं इसको थोड़ा सा बोल्ड दिखाना चाहता हूँ। ठीक है, तो मैं फॉर्मेट कैसे टेक्स्ट करूँगा, अपना टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग वगैरह कैसे यहाँ पे जा कर के थोड़ा साइज बड़ा कर लूँगा, बोल्ड कर लूँगा, थोड़ा सा इसकी अगर कलर मैं चेंज करना चाहूँ ताकि वो फोकस में थोड़ा सा अट्रैक्टिव दिखे तो मैं वो भी कर सकता हूँ। यहाँ से कोई थीम का कलर ले लेता हूँ, अच्छा लग रहा है, और मैं इसके साइज और बड़ा कर सकता हूँ, राइट। अगर मुझे ये भी नहीं पसंद तो मैं इसका यहाँ पे शैडो दे सकता हूँ बैकग्राउंड्स में। मुझे ये भी नहीं चाहिए, मैं सेव फॉर्मेट में जाऊँगा और यहाँ से जो हमारा इफ़ेक्ट है यहाँ से कोई इफ़ेक्ट ले लूँगा थोड़ा सा अच्छे वाले। ठीक है, यहाँ से जो भी आप इफ़ेक्ट लेना चाहते हैं, जैसे मैंने अभी ये इफ़ेक्ट लिया, अच्छा लग रहा है, और मैं इस इफ़ेक्ट को भी कंट्रोल कर सकता हूँ कि मुझे उसमें पर्टिकुलर कौन सा ये आपका कलर चाहिए, उसके आउटलाइन में भी कलर कौन सा चाहिए, मैं वो आउटलाइन भी इसका कलर को सिलेक्ट कर सकता हूँ। जैसे मुझे आउटलाइन में ये ये ब्लू चाहिए और इसके जो अफेक्ट अभी देख रहे हैं आप बैकग्राउंड में, वो भी सारा चीज़ आप टेक्स्ट इफेक्ट में जा करके अभी वो क्या है आपका शैडो है, और शैडो का कलर जो है आप यहाँ से मोर शेडो में जाएंगे और कलर जो आपको दे सकते हैं यहाँ पे कि मैं अभी ब्लैक रखूँगा, तो ये आप कलर भी चेंज कर सकते हैं। इफेक्ट वही रहा, आपने उसको कस्टमाइज़ कर दिया, तो इस तरह से इफेक्ट भी कर सकते हैं। और क्या इफेक्ट है, यहाँ पे आप जाएंगे ट्रांसफॉर्म में, आप ऐसे भी दिखा सकते हैं, इस तरह से दिखा सकते हैं, इस तरह से दिखा सकते हैं। आपको जो भी आपको लगे कि नहीं ये अच्छा है, ये बेटर है, इस तरह से आप मेरा होना चाहिए टेक्स्ट वगैरह, सारा अच्छा का सारा चीज़ें आप, जैसे मैं अभी यहाँ पे ये वाला दिखाऊँ तो इस तरह से आप अपनी वर्ड आर्ट यूज़ को कर सकते हैं। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। Now working with the text box. Text box क्या होता है, एक इम्पोर्टेंट पार्ट हमारा है टेक्स्ट बॉक्स, ठीक है। टेक्स्ट बॉक्स क्या है, इंपॉर्टेंट पार्ट है। जैसे मैं बात करूं कि सपोज मेरे पास यहाँ पे ब्लैंक स्लाइड है, तो स्लाइड में मैं लिखूंगा कहाँ यहाँ पे, तो मुझे कोई भी कंटेंट को ऐड करने के लिए मुझे टेक्स्ट बॉक्स की ज़रूरत पड़ती है। तो टेक्स्ट बॉक्स मैं शेप में जाऊँगा और यहाँ पे मैं टेक्स्ट बॉक्स लिखा और यहाँ पे मैंने किया क्रिएट, ठीक है। और क्रिएट करने के बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं यहाँ पे डबल क्लिक करूँगा और मैं लिखना स्टार्ट कर दूँगा। मैं एक फंक्शन यहाँ पे लिखूँगा जो डेमो टेक्स्ट डमी टेक्स्ट देता है हमें। यहाँ पे मैंने डमी टेक्स्ट डाल दिया। अब मुझे इस टेक्स्ट वगैरह पे फॉर्मेटिंग वगैरह भी मैं कर सकता हूँ, सारा का सारा चीज़ें अप्लाई कर सकता हूँ। जैसे मैं बात करूँ कि यहाँ पे मैं बात करूँगा, सेलेक्ट किया तो मैं बोल्ड भी कर सकता हूँ, इटैलिक भी कर सकता हूँ, अंडरलाइन भी कर सकता हूँ, शैडो भी लगा सकता हूँ। मैं यहाँ से इस टेक्स्ट को बड़ा भी कर सकता हूँ, इसको छोटा भी कर सकता हूँ, ठीक है। मैं इस पर हाईलाइटर भी अप्लाई कर सकता हूँ, मैं इसके टेक्स्ट का कलर भी चेंज कर सकता हूँ, राइट। मैंने यहाँ पे टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग जो मैंने अप्लाई किया उसको रिमूव भी कर सकता हूँ। यहाँ से मैं इस यहाँ से टेक्स्ट का साइज चेंज कर सकता हूँ। मैं टेक्स्ट के बीच में जो स्पेसिंग है वो भी घटा बढ़ा सकता हूँ, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे। मैं स्ट्राइक थ्रू भी लगा सकता हूँ और यहाँ से उस फॉन्ट की चेंज भी कर सकता हूँ, उनकी लिखावट कैसे होनी चाहिए। तो हमारे पास टोटल के टोटल कस्टमाइज चीज़ें मैं यहाँ से कर सकता हूँ, ठीक है। और ये टेक्स्ट बॉक्स वाला फॉन्ट वाला है, कहीं भी आपका फॉन्ट हो, वो टेक्स्ट बॉक्स के अंदर हो, टेक्स्ट के बाहर हो, शेप के अंदर, वो सारा जगह पे अप्लाई कर सकते हैं आप इजीली। ओके, नाउ और ये जैसे है कि आपको टेक्स्ट बॉक्स डिलीट करने हैं या मूव कर रहे हैं तो आपको दो चीज़ें मिलता मिलते हैं यहाँ पे। जैसे अभी देखिए मैं टेक्स्ट बॉक्स में राइटिंग मोड में, यानी कर्सर मेरा ब्लिंक कर रहा है। अभी मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे कि आप कर्सर मेरा यहाँ पे ब्लिंक कर रहा है, तो ब्लिंक कर रहा है तो मेरा जो आप आउटलाइन देखेंगे यहाँ पे इस बाउंड्री का डॉट डॉट देखेंगे, वो क्या है, डॉट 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 है। लेकिन मैं जैसे ही बाउंड्री पे मैं ये जो फोर हेडेड एरो बन रहा है, क्रिएट हो रहा है, उस पर मैं क्लिक कर दूंगा तो ये हमारा फिक्स्ड ये कंटिन्यूअस और क्लोज्ड पाथ बन गया है, क्लोज्ड लाइन बन चुका है। अब मैं आपको जूम करके दिखा दूँ यहाँ पे, तो ये क्लोज्ड लाइन बन चुका है। इसका मतलब ये हुआ कि मैं अब इस किस मोड में हूँ कि इस टेक्स्ट बॉक्स को मूव कर सकता हूँ, लेकिन मैं जब इसमें लिख रहा हूँ उस टाइम मैं इसको मूव नहीं कर सकता हूँ। मुझे मूव करने के लिए इसको बाहर पे क्लिक करके मूव करना होगा। ठीक है, ये चीज़ आपको क्लियर होना चाहिए। Now creating and formatting tables. अब देखिए जैसे आपने टेक्स्ट बॉक्स अपने इजीली इंसर्ट किया, सेम उसी तरह से आप अपने आ, आ, ये Slides में टेबल भी ऐड कर सकते हैं। टे, टेबल ऐड करने का दो दो तरीका होता है। इंसर्ट में जाएंगे, मैंने आपको पहले ही बताया कि जो भी चीज़ें आपको इंसर्ट करने हैं वो सारे के सारे आप इंसर्ट टैब से ही इंसर्ट कर सकते हैं। तो मैं गया टेबल में और टेबल में जा कर के जो भी इंसर्ट में गया, टेबल में जाने के बाद जितने भी रोज़ एंड कॉलम चाहिए मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। तो यहाँ पर लिमिटेशन है कि आप टेन बाई एट का ही टेबल क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन मुझे और भी टेबल क्रिएट करने हो तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा इंसर्ट टेबल। मुझसे पूछा जाएगा यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट इसका number of column and rows होता है वो फाइव बाई टू होता है, five column and two rows. तो मैं यहाँ पे सेट करता हूँ कि मुझे नंबर ऑफ़ कॉलम टेन चाहिए एंड रो मुझे चाहिए वो चाहिए ट्वेल्व, और मैं कर दिया ओके। तो अब मेरे को ट्वेल्व रो और टेन कॉलम वाली टेबल क्रिएट हो गई। जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग होता है, जो डिफ़ॉल्ट थीम के अकॉर्डिंग जो हमारा टेबल क्रिएट होता है वो इस तरह से आता है। लेकिन मुझे चाहिए कि मेरा जो टेबल है वो मेरे अकॉर्डिंग हो, तो मैं यहाँ पे जा कर के टेबल डिज़ाइन में और यहाँ पे जा कर के मैं अपना टेबल वगैरह क्रिएट और उनका थीम्स वगैरह सारा का सारा चेंज कर सकता हूँ। मुझे केवल चाहिए ब्लैंक ऐसे चाहिए, मैं ले लूँगा। मैं अगेन जाऊँगा, मैं यहाँ पे ये सारा चीज़ ऐसे कर सकता हूँ, राइट। मैं इस बॉर्डर पे जा कर के मैं इस बॉर्डर पे वगैरह टॉप बॉर्डर ही मुझे केवल चाहिए, उससे सारी चीज़ें भी कर सकता हूँ। नो बॉर्डर तो कोई बॉर्डर नहीं है। यहाँ पे मैं जा करके ऑल बॉर्डर कर दूंगा, ऑल बॉर्डर आ गया। तो इस तरह से मेरे को मैं अपना टेबल को कस्टमाइज कर सकता हूँ। मैं इसमें डेटा कैसे ऐड करूँगा, सिंपल सा है। यहाँ पे गए, मैंने लिखा सी एल वन, मैं दूसरे में गया कॉलम टू, मैं तीसरे में गया कॉलम थ्री। तो इस तरह से हम अपने डेटा को ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे अब गया, इसमें मैंने लिखा आर डब्ल्यू वन यानी row one, now R W two, इस तरह से। तो मैं रो में गया और वो उधर से कॉलम में। तो इस तरह से हम कंटेंट भी ऐड कर सकते हैं। मुझे कंटेंट को भी मैं चेंज, मैंने आपको बताया कि कहीं भी टेक्स्ट हो, वो टेबल में हो, शेप में हो, बाहर हो, अंदर हो, वो सारे पे क्या चीज़ है, आप ये फॉन्ट वाले चीज़ अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैं देखिए यहाँ पे बड़ा कर सकता हूँ। अब इसको एडजस्ट करने के लिए इस तरह से आप कर दीजिए, ठीक है। इसको, इसका हाईलाइटर भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने हाईलाइटर हटा दिया, रिमूव नो हाईलाइटर।
इसमें आप जा कर के नो कलर कर दीजिए, यहाँ पे जा कर के इसका कलर चेंज कर दीजिए, यहाँ पे आप जा कर के इसका अपर केस लोअर केस कर दीजिए। ये सारा का सारा चीज़ें आप कर सकती हैं, ठीक है। Okay, now using the research language and the treasure tools, ये क्या होता है, जैसे मैंने अभी आपको यहाँ बताया कि जैसे मान लीजिए कि मैंने अब टेक्स्ट इंसर्ट कर दिया, जब ये आपको देखना है ना रेड रेड आ रहा है, ये सब सारी चीज़ें क्या हैं, ये वो चीज़ें हैं जिसको कि सिस्टम का जो डिक्शनरी है या सिस्टम उस वर्ड को रिकॉग्नाइज कर नहीं कर रहा है, ठीक है, इसलिए ये क्या कर रहा है, रॉन्ग आइटम्स इसको शो कर रहा है। मैं अगर सिंपल यहाँ पे लिखूँ कि ई it is a device, अब देखिए यहाँ पे मैंने इज की जगह आई ए लिया है, तो इसने क्या किया, इसको लिखा रेड दिखा, रेड शो किया, तो रेड शो किया क्यों, क्योंकि इसने समझा ये रॉन्ग है, क्या होगा, यहाँ से सजेशन दे दिया, तो राइट क्लिक कीजिए और इज होगा, ओके ना, तो is it is a device और it work works on electricity, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं। अब जैसे देखिए मैं अभी थ्रेजरी को वाला बता रहा था, ये भी स्पेलिंग रॉन्ग था, और मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ पे मैं गया रिव्यू में एंड मैं थ्रेजर पे क्लिक करूँगा तो ये क्या करता है, इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड और वो क्या है उनसे वर्ड्स ये शो करता है ट्रेजरी में, जैसे power, energy, current, voltage, electric energy, ये सारा का सारा क्या इसने शो किया। अगर मैं यहाँ पे जा, जाता हूँ सर्च पे और मैं जैसे ही मैं सर्च पे क्लिक करूँगा तो अभी देखिए इसने शो कर दिया कि what is electricity, electricity and उसका प्रोनाउंसिएशन भी कि हम उसको कैसे प्रोनाउंस करते हैं, वो उसका वो डेफिनेशंस भी दे दिया। और अगर आप से नेट से कनेक्टेड हो तो आपने इसका विकीपीडिया वगैरह और सारे लिंक्स यहाँ पे कर दिया। तो ये सारा क्या कर सकते हैं आप इस सर्च के थ्रू, इस थ्रेजर के थ्रू आप जा कर के इसे पर्टिकुलर वर्ड्स वगैरह भी चीज़ें समझ सकते हैं। जैसे अभी आपका है ना कि मान लो कि आप ये चाहते हो, मैंने इसको सेलेक्ट किया और मैं चाहता हूँ कि इसका लैंग्वेज चेंज करना, मतलब मान लो आपको किसी दूसरे लैंग्वेज है, इंग्लिश है, उसको हिंदी में आप कन्वर्ट करना चाहते हो, तो इट वर्क्स, मैं उतना इफेक्टिव हिंदी में नहीं कन्वर्ट कर पाता, लेकिन अदर लैंग्वेज को अदर लैंग्वेज में कन्वर्ट ज़रूर करता है। जैसे मैं अभी लैंग्वेज पे क्लिक करूँ और या फिर ट्रांसलेट पे मैं क्लिक करूँ, मैं ट्रांसलेट पे क्लिक करके इसको मैं दिखा देता हूँ आपको। जैसे अभी इसने ऑटो डिटेक्ट किया ये जो वर्ड है, और इंग्लिश की जगह मैं यहाँ पे सर्च करके हिंदी ले लेता हूँ। मैं हिंदी पे क्लिक किया, यह एक उपकरण है, यह बिजली पर काम करता है। तो देख रहे हैं कितना बढ़िया से आपको ये इसने हिंदी में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। ये सारा का सारा चीज़ आप यहाँ से कर सकते हैं। इसको क्लोज कर देता हूँ।
प्रूफिंग लैंग्वेज, ये आपका प्रूफिंग लैंग्वेज है कि अभी इंग्लिश यूनाइटेड है। मैं अगर इंग्लिश इसको इंडिया करना चाहता हूँ इंडिया कर दूंगा। यहाँ पे शो कर, देखिए प्रूफिंग लैंग्वेज यहाँ पे शो कर दिया कि इंडिया आपने कर दिया। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, अपने जो भी हमारा ट्रेजरी है, टूल्स हैं, उनको यूज़ कर सकते हैं और स्पेलिंग चेक को भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं भी दिखाऊँ आपको, जो हमारा वो टेक्स्ट बॉक्स वगैरह कहाँ चला गया, ये टेक्स्ट बॉक्स था है ना, मैं इसको कंट्रोल डी करके यहाँ पे डुप्लीकेट करता हूँ, is equals to lorem. Suppose देखिएगा जब यहाँ पे ये इसने इसको डिटेक्ट करेगा तो इसने जो भी रॉन्ग्स वगैरह चीज़ें होंगी उनको वो डिटेक्ट करेगा। तो डिटेक्ट करेगा जैसे ही, अभी ये कुछ टाइम लेगा, तो मैं इसको यहाँ पे आपको ना ग्रामर एंड प्रूफिंग दिखाऊंगा एक, कि जैसे मैं यहाँ पे स्पेलिंग एंड ग्रामर पे क्लिक करूँ तो जिस जिस आर डब्ल्यू तो इसने समझ नहीं रखा, लेकिन आप, आप समझ रहे हो कि ये चीज़ सही है, तो आप इग्नोर ऑल कर दो, ठीक है। इग्नोर वंस इग्नोर ऑल का मतलब होता है कि इग्नोर वंस करेंगे तो अगर मान लीजिए डिवाइस डिवाइस देखिए यहाँ पे दो जगह पे आ रहा है, तो दोनों जगह पे अगर इग्नोर वंस करेंगे तो ये एक बार डिवाइस पे होगा, फिर वह डिवाइस पे आके रुकेगा। देखिए ये रुका, इग्नोर वंस किए और यहाँ पे कंप्लीट हो गया। लेकिन मैं करता हूँ कंट्रोल जेड जेड और मैं अगेन स्पेलिंग एंड ग्रामर पे आता हूँ और इग्नोर ऑल कर देता हूँ, तो ये एक ही बार में दोनों जगह पे कंप्लीट कर दिया। तो इस तरह से हम ग्रामर एंड स्पेलिंग भी चेक करते हैं। नाउ हमारे पास आता है adding shape, diagrams and charts to slides. हम अपने चार्ट्स में कैसे Diagrams वगैरह सारी चीज़ें ऐड करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कोई भी शेप शेप कैसे ऐड करेंगे। जैसे मैं यहाँ पे गया और मैं होम पे गया और एक स्लाइड लिया ब्लैंक, मुझे कोई चीज़ बनानी है, कोई चीज़ें क्रिएट करनी है, तो मैं कैसे क्रिएट करूँगा, राइट। तो उसके लिए आपको मैंने बता ही रखा है कि मुझे लान कोई भी चीज़ें लानी है, मैं क्या चाहूँगा, इंसर्ट में जाऊँगा, मुझे शेप लानी है, शेप में जाऊँगा, तो शेप कहाँ मिलेगा, इलस्ट्रेशंस ग्रुप में मिलेंगे। शेप के अंदर जाइए, आपको यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट तरह के शेप मिलेंगे। आपका हेडिंग पढ़ लो पहले, जैसे रिसेंटली यूज्ड, यानी कि जो भी मैंने अभी तक इतने ही शेप यूज़ किया है। उसके बाद लाइंस हैं, रेक्टेंगल हैं, बेसिक Shapes हैं, ब्लॉक एरोज हैं, और उसके बाद आपकी इक्वेशन Shapes हैं, फॉलो चार्ट्स हैं, स्टार एंड बैनर्स हैं, एंड then call outs हैं। ये आपकी एक्शंस बटन है। ये अलग-अलग तरह के क्या हैं, आपके Shapes हैं। तो जो मैं बेसिक शेप से कोई Shapes ले लेता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे लिया रेक्टेंगल, ठीक है, मैंने यहाँ पे लिया ये सॉरी रोम्बस।
मैंने इसको डुप्लीकेट किया। तो इस तरह से हम अपने Shapes को ऐड कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे जाऊँ और यहाँ पे मैं लूँ ये, तो मैं इसको शेप को क्रिएट कर सकता हूँ। अभी देखेंगे आप कि इस शेप में आपको एक येलो डॉट दिख रहा है। मैं इस शेप की जगह पे एक और दूसरा भी शेप लाता हूँ जो इससे डिफरेंट हो। जैसे मैं एक रेक्टेंगल लेकर के आता हूँ, ट्रायंगल। मैंने यहाँ पे ट्रायंगल लाया, right angle triangle. Right angle triangle से अच्छा होगा जिसको कि मैं आपको बता पाऊँ कि इंसर्ट शेप एंड ये ट्रायंगल, इस ट्रायंगल को मैं लाता हूँ। ठीक है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ऑल साइड्स आर इक्वल है इनके। अब देखिए कि यहाँ पे कि इस शेप में जब मैं क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पे आपको प्ले येलो डॉट दिख रहा है, इस शेप में भी येलो डॉट दिख रहा है, बट इस में येलो डॉट नहीं दिख रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि इस शेप को आप top bottom and right left से चेंज कर सकते हैं, ठीक है, बट इनको भी आप चेंज कर सकते हैं। देखिए चेंज कर सकते हैं, बट इसको ट्रांसफॉर्म नहीं कर सकते हैं। ट्रांसफॉर्म इन द सेंस कि आप इसको देखो, आप ट्रांसफॉर्म कर देंगे, राइट एंगल ट्रायंगल हो गया, ये ये ओनली ट्रायंगल हो गया, ठीक है, क्योंकि इसका का क्या है, तीनों साइड इक्वल नहीं है, तो ओनली ट्रायंगल हुआ। इसमें आप जाएंगे तो ये इसको आप ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं रेक्टेंगल में, इसको आप ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं ऐसे पैरेललोग्राम्स में। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, इस येलो डॉट के जरिए किसी भी Shapes को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। ठीक है, आई होप आपको ये सारा के सारा चीज़ें क्लियर हो गया कि हम अपने Shapes को कैसे ऐड करते हैं। नाउ द नेक्स्ट की फॉर्मेटिंग शेप, कि हम अब Shapes को कैसे फॉर्मेट करते हैं, यानी कि इसका कलर चेंज कैसे करेंगे, इसकी बॉर्डर्स कैसे चेंज करेंगे। तो शेप फॉर्मेट में आप आएंगे और यहाँ पे आप जैसे ही आएंगे तो आपको दो चीज़ें मिलेगी, शेप फिल, शेप आउटलाइन और शेप इफेक्ट। तो शेप फिल क्या होता है, जो आपकी इनर इनर पार्ट की जो एरिया होती है उसमें आप कोई आ, कलर ऐड करना चाहते हैं। जैसे अभी मेरे पास डिफ़ॉल्ट कलर क्या है, ये है, मैं इसमें कलर ये चेंज करना चाहता हूँ, ये चेंज हो गया। मैं इसमें अलग कलर चेंज कर, कर, कर सकता हूँ, इसमें मैं अलग चाहता हूँ, मैं अलग यहाँ पे ये चाहता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए जो अब रिसेंट कलर आना है, जो हमने आई ड्रॉपर से लिया था ना, वही सारे कलर्स हैं जो क्रिएटेड हुए हैं यहाँ पे। अब मैं चाहता हूँ कि इनके जो बॉर्डर्स हैं उनके भी मैं कलर चेंज करूँ। तो बॉर्डर चेंज का, का कलर चेंज करने से पहले मैं तीनों का एक ही बार सेलेक्ट करूँगा इस तरह से, या फिर पहले किसी को सिलेक्ट कर लीजिए, देन कंट्रोल बटन प्रेस कीजिए। अभी आप देख रहे हैं कि ये जब मैं कंट्रोल बटन प्रेस नहीं कर रहा हूँ तो ये हैंडी हैंडी हैंड एरो बन रहा है सेलेक्ट करने के लिए। अगर मैं चाहता हूँ कि कंट्रोल के साथ इस पर मैं प्लस पे क्लिक करूँ और इस पर भी प्लस क्लिक कर दूँ, तो ये हमारा तीनों को मैं एक ही साथ सेलेक्ट करके शेप फॉर्मेट में गया, शेप आउटलाइन में गया और तीनों का मैं आउटलाइन एक ही साथ बड़ा कर दिया।
मैं अब जाता हूँ अगेन शेप आउटलाइन, मैं इसका आउटलाइन देना चाहता हूँ रेड, ताकि आपको वो दिखे। बस मैं अब दिखाने पर, आपको बताने के पर्पज से इसको कर रहा हूँ। डिफरेंट डिफरेंट कलर, कोई कॉम्बिनेशन कलर में नहीं है, फिर भी मैं आपको शो कर रहा हूँ कि इनकी कलर जो है आपको वो दिखे कि कैसी ये कलर शो हो रही हैं। ठीक है, मैं इसका ब्लैक रखता हूँ, अच्छा है। ठीक है, तो इस तरह से हम अपने शेप की फॉर्मेटिंग चेंज कर सकते हैं, इनका कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं। आई होप आपको क्लियर होगा। लेकिन एक और है शेप इफेक्ट। शेप इफेक्ट क्या होता है कि जैसे आपको प्रीसेट्स, कोई three D models, three D object का आपका जो है सॉफ्ट ग्लू देना है, जैसे अभी देखेंगे आप, मैं ये दे दिया तो इसकी बॉर्डर वगैरह सारा गायब हो गई, शेप तो वही है। तो इसको आप अलग अलग तरह के इफेक्ट भी दे सकते हैं। कहाँ से इफेक्ट देंगे? पहले उस शेप को स्लाइड करेंगे, शेप इफेक्ट में जाएंगे। जैसे मैं यहाँ पे बीवल दे देता हूँ तो आप देख रहे हैं अलग अलग तरह का इसका चेंजेस हो रहा है। थ्री डी रोटेशन मैं देना चाहता हूँ तो आप देख पा रहे हैं इनका रोटेशन वगैरह चेंज हो रहा है। ठीक है, तो इस तरह से कोई भी इफेक्ट आप अप्लाई कर सकते हैं। नाउ हम आता है cropping a picture to a shape. अगर मैं दे, देख लीजिए यहाँ पे मैंने, मेरे पास इस बच्ची का पिक्चर है और मैं इसको कट आउट करना चाहता हूँ, पिक्चर को क्रॉप करना चाहता हूँ। तो एक सिंपल तरीका है कि आप पिक्चर को क्रॉप कैसे करेंगे। पिक्चर फॉर्मेट में जाएंगे एंड देन क्रॉप पे क्लिक करेंगे और इसको आप टॉप बॉटम लेफ्ट राइट से इसको कर सकते हैं क्रॉप। जैसे इस, आपने एरिया उसको सेलेक्ट कर दिया और देन इस पर क्रॉप पे क्लिक करेंगे, ये क्रॉप हो गया। लेकिन मैं चाहता हूँ कि नहीं, मेरा ओरिजिनल फोटो है पहले, पहले तो मैं क्या करूँगा, रीसेट पिक्चर कर दूंगा, रीसेट पिक्चर एंड साइज पे क्लिक कर दूंगा और ये मेरा पिक्चर क्या हो गया, जो ओरिजिनल पिक्चर था वो पिक्चर आ गया। मैं चाहता हूँ कि इस पिक्चर को मैं जाऊँ और मैं क्रॉप टू शेप करूँ, यानी मैं किसी शेप्स में काटूँ। तो मैं क्या जाऊँगा, इस बटन पे जाऊँगा, पहले सेलेक्ट करूँगा उस फोटो को, मैं जाऊँगा पिक्चर फॉर्मेट में, देन क्रॉप, क्रॉप के ड्रॉप डाउन बटन पे क्लिक करूँगा और क्रॉप टू शेप, मैं चाहता हूँ कि इसको मैं किसी शेप में, जैसे प्लस आइकन्स में क्रॉप कर दूँ हूँ, या फिर मैं चाहता हूँ कि इसको मैं सर्कल में क्रॉप कर दूँ। देखिए सर्कल ऐसा है, लेकिन मैं सर्कल पे जा कर के aspect ratio one is to one, यानी कि चारों तरफ से, यानी कि राउंड सर्कल में चाहता हूँ, तो इस तरह से भी क्रॉप कर सकता हूँ। नाउ हमारा आता है merging shapes to create your own graphics. आप जानते हैं कि मैं अभी यहाँ पे आऊँ, हमारे पास मैंने तीन चीज़ें यहाँ पे किया था, तीन चीज़ें मैंने बनाया था। इन तीनों चीज़ों को सेव फॉर्मेट पे आता हूँ और मैं ये Shapes का वो आ, पहले तो मैं डिलीट करता हूँ। मैं अगेन शेप इंसर्ट करूँगा, मैं इंसर्ट पे गया, मैं अगेन शेप लिया कि सपोज़ मैं यहाँ पे एक शेप लिया, मैं यहाँ पे एक और शेप लिया, मैं अगेन यहाँ पे एक और ऐसा शेप लिया, अभी आप देख पा रहे हैं कि मुझे सपोज़ कोई ऐसा शेप क्रिएट करना हो जो कि इसमें है ही नहीं, इसमें है ही नहीं, तो मैं उन Shapes को कैसे क्रिएट करूँगा, राइट। तो सबसे पहला तरीका है कि आप या तो इसमें इंसर्ट में जा करके शेप में जाएं और यहाँ पे जो आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं ये वाले, यानी कि यहाँ पे ये फ्री ट्रांसफॉर्म और यहाँ पे आपको ये मिलते हैं स्क्राइब्ड। तो स्क्राइब्ड के क्या होता है कि आप इसको जा कर के ऐसे ऐसे पेन जो यूज़ करेंगे और इनको आके ऐड कर दीजिए, इस तरह का ये आपका शेप क्रिएट हो गया। ये आपका एक शेप हो गया। शेप फिल में आप जा कर के कलर दे दीजिए, तो एक रैंडम का ये आप बना सकते हैं। एक और आता है इंसर्ट में आपको जो आप शेप बनाना चाहते हैं, ये आता है फ्री फॉर्म सिलेक्शन। ये क्या करता है कि ऐसे लाइनिंग आपको सिलेक्ट करने के लिए प्रोवाइड करता है। तो ये आपका क्या करता है, केवल और केवल इस तरह से शेप क्रिएट करके देता है। तो आप दो तरीका से अभी सीखें कि आप कैसे स्क्राइब से and free from selection, free free जो आपका एरिया होता है इसका नाम है sorry freedom free from shapes, तो इनको यूज़ करके आप कैसे क्रिएट करते हैं। बट मैं चाहता हूँ कि हमारे पास दो Shapes हैं, उनको मैं मर्ज करके कैसे इनको यूज़ करके शेप बनाऊँ। तो मैं देखिए यहाँ पे जाता हूँ, मैं इसको ऑब्जेक्ट को पहले अलाइन करूँगा इसके शेप में, मैंने अलाइन कर दिया। मैं चाहता हूँ कि ये जो दो दो Shapes हैं ये एक शेप बन जाए, क्योंकि अभी तो दो हैं, तो मैं इनको मर्ज करने का ऑप्शन हमें मिलता है। कैसे मर्ज करेंगे, पहले एक सेलेक्ट कीजिए, दूसरा सेलेक्ट कीजिए एंड then shape format में जाइए, यहाँ पे मर्ज ऑप्शन आपको मिलता है, मर्ज करके कंबाइन कर दीजिए। अब ये एक शेप बन गया, ठीक है, एक शेप बन गया। मैं अगेन कंट्रोल जेड करता हूँ, मैं थोड़ा सा इसको ओवरलैप कर देता हूँ ताकि हमारा जो है मर्ज एंड कंबाइन में या यूनियन में कर दूँ। मैं यहाँ पे आकर के select merge shape and union कर दूँ, तो हमारा ये शेप बन गया। अब मैं इसका शेप आउटलाइन दूंगा ना, तो आप देख पाएंगे कि मैं इसका रेड देता हूँ और शेप आउटलाइन में इसको मूव करता हूँ। मैं अगेन वही शेप लेकर के आता हूँ और मैं ऐसा ही शेप बनाता हूँ, लेकिन दोनों का क्या करता हूँ, मैं अलग-अलग बनाता हूँ। मैं दोनों को अलग-अलग बनाता हूँ।
मैंने इसको, अब मैं इन दोनों को सिलेक्ट करके शेप आउटलाइन में चेंज करूँगा, रेडी करता हूँ आपको समझाने के लिए, और यहाँ पे मैंने चेंज किया तो अभी देख पा रहे हैं कि बीच में भी रेड लाइन आ रहा है, बट ये दोनों अलग अलग शेप हैं इस वजह से। लेकिन ये जो शेप है वो सिंगल शेप है। तो आपको अब समझ में आ गया होगा कि आप अपने कस्टमाइज शेप कैसे क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपके पास जो बेसिक शेप्स हैं ऑलरेडी उनको कैसे मर्ज कर सकते हैं। मर्ज में और भी चीज़ें हैं, जैसे मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि सपोज़ मेरे पास दो शेप्स हैं, दो शेप्स हैं और मैं इन दोनों शेप्स को मर्ज करना चाहता हूँ। तो मर्ज में भी अलग अलग तरह के, जैसे यूनियन है तो जी एक शेप बन जाएगा, कंबाइन है तो कंबाइन में क्या होगा कि जो कॉमन एरिया है वो रिमूव हो जाएगा, वो ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। मैं अभी आपको दिखाऊं यहाँ पे, देखिए रिमूव हो गया, ट्रांसपेरेंट बन चुका है, लेकिन जो बाकी एरिया है वो क्या है आपके हैं। और फ्रेगमेंट में क्या होगा कि जो भी आपके कट रहे हैं वो सारे के सारे क्या कटआउट बन जाएंगे, इस तरह से फ्रेगमेंट हो जाते हैं। फ्रेगमेंट के बाद एक आता है आपका इंटरसेक्ट, कि जो कॉमन एरिया है वो रहेगा, जो लेकिन बाकी जो जो अनकॉमन है वो डिलीट हो जाएंगे। और ये सब्ट्रैक्ट में आता है कि जिसको आप पहले सेलेक्ट करेंगे उसमें से जो सेकंड वाला होगा वो डिलीट हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपना क्या कर सकते हैं, शेप, कस्टमाइज शेप भी क्रिएट कर सकते हैं। Now that creating of formatting chart, तो हम चार्ट कैसे क्रिएट करते हैं, यानी कि जो हमारा ग्राफिक्स वगैरह है, जो डेटा वगैरह शो करने के लिए, उनको कैसे हम लोग यूज़ में लेते हैं और कैसे यूज़ करते हैं। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, एक ब्लैंक स्लाइड अगेन लेता हूँ और मैं यहाँ पे इंसर्ट में आता हूँ, यहाँ पे जाऊँगा मैं चार्ट्स में, और चार्ट्स में मैं कोई भी कलम से, यहाँ पे डिफरेंट तरह के चार्ट्स हैं, इनका अलग अलग पर्पस है, अलग अलग यूजेस हैं। तो आप जो भी आपको यूज़ में है, मेनली जो कॉलम और लाइन चार्ट ही ज़्यादातर यूज़ में आता है, और या पाई चार्ट, ठीक है, बार चार्ट, ये चार चार्ट हैं जो कि ज़्यादातर यूज़ में आते हैं। कॉलम और बार चार्ट में आपका ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहता है, ठीक है। तो मैं अभी कॉलम चार्ट ही लेता हूँ और मैं यहाँ पे फॉर ये जो आपके हैं अलग अलग तरह के पर्सपेक्टिव्स हैं, इनको आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं सिंपल वाला लेता हूँ और यहाँ पे मैंने किया ओके। जैसे ही मैं इंसर्ट करूँगा हमारे पास एक्सेल सीट ओपन हो जाता है, क्योंकि ये कंबाइंड उसके साथ रहते हैं कि इसका डेटा वहाँ से आता है। जैसे series one, series two and series three, यहाँ पे देखेंगे कि ये सीरीज वन है, सीरीज टू है और सीरीज थ्री है। तो इसका कैटेगरी वन यानी कि वीक वन में आपका डेटा कितना, ये सब सारी चीज़ें आप सेट कर सकते हैं। तो अभी हम केवल बात करेंगे इसके फॉर्मेटिंग पे, इसके डेटा पे नहीं, बिकॉज उसका ये, इसका ये पार्ट है नहीं है। मैं अभी बात करूंगा यहाँ पे कि मैंने ये, ये जैसे ही इंसर्ट किया इस चीज़ों को, तो मैंने क्या किया कि इंसर्ट करने के बाद सेलेक्ट करूंगा, सेलेक्ट करूंगा जैसे ही हमारे पास दो ऑप्शंस ओपन हो जाते हैं, chart designs and format design. Chart design में जाऊँ जाऊँगा तो यहाँ पे चेंज कलर दिखेगा, तो अलग-अलग तरह के मैं कलर शेडिंग्स वगैरह इनको मोनोक्रोमेटिक ये सब चीज़ें कर सकता हूँ। मोनोक्रोमेटिक मतलब एक ही कलर की अलग-अलग सेचुरेशंस वगैरह वो यूज़ में आती हैं। मैं यहाँ पे उनका अलग-अलग तरह का फॉर्मेट और स्टाइल्स भी यूज़ कर सकता हूँ। जैसे अभी आप देख पा रहे हैं अलग-अलग तरह के स्टाइल्स यहाँ पे हैं, ठीक है। तो मैं इनको अब आ, क्या करूँगा, मैंने इसको क्लोज़ किया और मैं अभी जाता हूँ यहाँ पे फॉर्मेट में एंड फॉर्मेट में जाने के बाद मैं सिंगल सिंगल कलर को भी क्या कर सकता हूँ, यूज़ कर सकता हूँ इनको डिफाइन करने के लिए। मैंने इसको सेलेक्ट किया और मैं इसका कलर दे दिया इस तरह से। मैं इसको सेलेक्ट किया और इसका शेप फिल मैंने दे दिया ये कलर। तो अलग अलग कलर तरह से हम लोग दे सकते हैं। मैं इस पे गया, इस चार टाइटल्स पे मैंने लिख दिया ओनली टाइटल, ये भी चेंज कर सकता हूँ, ठीक है, टाइटल। तो इस तरह से हम अपने पूरे का पूरे का जो आपका चार्ट्स हैं उनको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर मैं फॉर्मेट में बात करूं तो हमें फॉर्मेट में जाकर के इन सभी Shapes पे जो टेक्स्ट है हमारे हैं इन पे भी मैं टेक्स्ट वगैरह, टेक्स्ट वर्ड आर्ट की इफेक्ट डाल सकता हूं, ठीक है। मैं यहाँ पे गया होम टैब में और यहाँ पे गया, यहाँ पे और लूज़ कर दूंगा तो ये हमें ब्यूटीफाई दिखेगा भी इस तरह से। तो I hope आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। Now using a smart art to create your diagrams. जैसे मैं अगर मैं बात करूं, मैं आपको प्रिंटर वाला बताया था कि मैं यहाँ पे इस तरह से मैं प्रिंटर को बनाया था। मैं सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इंसर्ट और स्मार्ट आर्ट्स और मैं हायरार्की यूज़ करूँगा। यहाँ पे हायरार्की यहाँ पे है और मैं टाइप्स में जाऊँगा ये एंड ओके कर दूँगा। अभी ये इस तरह से नहीं आया, मैं अभी ठीक करके आता हूँ। यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा, राइट क्लिक करूँगा, transform, where is the plate and the, okay, not an issue, ठीक है। आपको इंसर्ट में जाना है, यहाँ पे स्मार्ट आर्ट पे जाना है और यहाँ पे स्मार्ट आर्ट्स क्या होते हैं कि आप पे इनको यूज़ करके आप अपना हायरार्की, कोई टीम स्ट्रक्चर वगैरह जितने भी दिखाना चाहते हैं, कोई ऑप्शंस वगैरह ही बनाना चाहते हैं, जैसे ऑप्शंस वगैरह, ये सब सारी चीज़ें यूज़ में कर सकते हैं। जैसे मैं अभी हायरार्की ले लेता हूँ और हायरार्की में ये लेता हूँ, मैं ओके करता हूँ और ओके करने के बाद मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे मैंने लिखा, जैसे मान लीजिए ऑनर है, या फिर मैं अगर ऐसे बात करूँ कि फादर, उसके एक्शंस शन हुए, एक्शंस के थ्री इस तरह से, और ऐड क्लिक, सॉरी, यहाँ पे अगर आप चाहते हैं कि इसका और एक यहाँ पार्ट हो तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, राइट क्लिक और यहाँ पे add shape after before above below, मैं क्या करता हूँ आफ्टर करता हूँ, ऐड शेप आफ्टर। तो इस तरह से देखिए क्या आ गया। तो यहाँ पे मैं लिख तक सकता हूँ ना इसको सन वन सन टू, तो उस तरह से मैं क्या कर सकता हूँ इनको पूरा का पूरा, और यहाँ पे जाके शेप आफ्टर स्टाइल में इनका स्टाइल भी चेंज कर सकता हूँ, ठीक है। इस तरह से मैं इस पे गया और फॉर्मेट में जा कर के इनकी जो टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग वगैरह है वो सारा भी चेंज कर सकता हूँ। टेक्स्ट फील्ड मैं वाइट्स नहीं रख के यहाँ येलो रख दूँगा। मैं इनका होम में जा कर के इसकी जो स्मॉल कर सकता हूँ। तो इस तरह से मैं क्या कर सकता हूँ, इन सारी चीज़ों को चेंज कर सकता हूँ। नाउ अब हम बात करते हैं कि शेप और डिज़ाइंस में। तो आप डिज़ाइंस वगैरह सारा मैंने आपको बता ही दिया, इनमें आप कैसे इसको यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। नाउ मैं the last thing adding equation, कि हम इक्वेशन कैसे ऐड करेंगे, ठीक है। तो मैं अभी एक ब्लैंक एरिया यहाँ पे स्लाइड लेता हूँ पहले, home and then slide and the blank slide. मैं ब्लैंक स्लाइड में जाऊँगा और यहाँ पे मैं बात करूँगा कि कैसे हम इक्वेशन ऐड करते हैं। तो पहले तो हमें एक यहाँ पे मैं इंसर्ट में जाऊँगा और यहाँ पे आप दिखेगा आपको सिंबल्स वाले ग्रुप में, यहाँ पे आपको इक्वेशन मिलेगा और इक्वेशन में आप जा करके इस तरह से इक्वेशन ऐड करें। जैसे ही आप इक्वेशन ऐड करेंगे और इस पर क्लिक करेंगे तो एक इक्वेशन टैब ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से आप फ्रैक्शंस, स्क्रिप्ट, रेडिकल्स, इंटीग्रल, ये सारे ऑप्शंस आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ कि आपके पास ना एक इंक इक्वेशंस होते हैं। इंक इक्वेशंस क्या होता है कि जैसे ही आप यहाँ पे लिखोगे ई, अभी मैं माउस से लिख रहा हूँ और मैंने अभी अपना पेन टैब नहीं कनेक्टेड किया है, ए प्लस बी इक्वेशन इस तरह से, और इंसर्ट करेंगे तो ये इंसर्ट इन इक्वेशन आपके यहाँ पे इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। मैं इसको बड़ा करके भी दिखा दूँ कि ए प्लस बी मैंने यहाँ पे इंसर्ट कर दिया है। तो इस तरह से आप अपने PowerPoint में इंसर्ट इन जो इक्वेशंस होते हैं उसको इंसर्ट आप कर सकते हैं। नाउ जो हम बात करेंगे अब कि adding video, audio and animation to slides, ठीक है। पहला हमारा है कि हम कैसे कोई भी वीडियोस है जो यूट्यूब से या फिर अपने सिस्टम से कैसे इंसर्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा, मैं एक नया स्लाइड लेता हूँ और यहाँ पे जाने के बाद मैं करता हूँ आपको कि इंसर्ट वीडियो। वीडियो आपको कहाँ मिलेगा? मीडिया में, मीडिया के अंदर वीडियोस में, वीडियोस के अंदर इसमें तीन ऑप्शंस मिलते हैं, this device, stock videos and online videos, ठीक है। अब ऑनलाइन वीडियोस जो हैं ये आपके जो वेबसाइट्स वगैरह हैं वहाँ से आप ले सकते हैं। तो मैं अभी जो बिंग है यहाँ से सर्च करके आप enter address for the online और यहाँ पे इंसर्ट करेंगे और यहाँ पे copy and paste the address of your video, यहाँ पे बता रहा है यहाँ पे कि आप कहाँ कहाँ से वीडियोस को ला सकते हैं। तो ये सारे साइट्स हैं जहाँ से आप वीडियो के डायरेक्ट लिंक पेस्ट करके भी इंसर्ट कर सकते हैं। ओके, नाउ मैं अभी तो मेरे पास अभी लिंक नहीं है तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे इंसर्ट में जा करके मैं यहाँ पे वीडियो पे दिस स्टॉक वीडियोस पे जाऊँगा और मैं कोई सिंपल सा वीडियोस यहाँ पे ले लेता हूँ, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे कोई वीडियोस ये रहे, मैं ये चाहता हूँ और इंसर्ट मैंने कर दिया। तो मैंने ये जैसे ही वीडियो को इंसर्ट किया ये डाउनलोड हुआ और ये मेरे स्लाइड पे ये इंसर्ट हो गया। तो जैसे ही इंसर्ट होगा हमारे पास वीडियो की video format and playback हमारे पास दो चीज़ें आ जाएंगी। तो वीडियो फॉर्मेट में आप यहाँ से जाकर के वीडियो के स्टाइल्स वगैरह वो सारी चीज़ें चेंज कर सकते हैं, आप दिखाना चाहते हैं इस तरह से वगैरह वगैरह। तो मैं ये ले लेता हूँ और यहाँ पे एक सुंदर सा फ्रेम मैंने लगा दिया दिखाने के लिए आपको। और नाउ जब क्या होता है कि मैं अगर बात करूँ तो ये जो हमारा फॉर्मेट जो बाकी Shapes पे जो अप्लाई होते हैं, लाइन, ब्रिंग फॉरवर्ड, बैक, ये सारी चीज़ अप्लाई होंगी। यहाँ पे आप अपना क्रॉप करना चाहते हो वीडियो वो भी कर सकते हो, लेकिन मैं अभी क्रॉप नहीं बताऊंगा आपको। यहाँ से आप वीडियोस की कलर वगैरह वो चेंज कर सकते हो as like a same as picture, ठीक है। यहाँ पे आप प्ले करके प्रीव्यू देखना चाहते हो वो भी देख सकते हो आप यहाँ पे। ओके, नाउ मैं अगर बात करूँगा यहाँ पे कि वीडियो जो फॉर्मेट आपका हो गया, करेक्शंस में आप वही जो ब्लरनेस वगैरह है, आप लाइटनेस वगैरह ये सब सारी चीज़ें कर सकते हैं। एक मेन जो पार्ट आता है आपका प्लेबैक ऑप्शंस में, प्लेबैक में आ जाएंगे तो एक ट्रिम का ऑप्शन आता है कि सपोज that आपका जो वीडियोस की लेंथ है मे बी ग्रेटर हो, स्मॉलर हो, या फिर आप कोई पार्ट रिमूव करना चाहते हैं, अनवांटेड है जो कि कंटिन्यूअस होगा, ठीक है, तो उसको ट्रिम भी कर सकते हैं कि जैसे मैं अभी ट्रिम करूं तो हमारे पास टोटल वीडियो की जो ये आपकी जो ग्रीन एरिया है यह स्टार्टिंग पॉइंट होती है कि आप कहाँ से मेरा वीडियो स्टार्ट होगा। जैसे मैंने यहाँ पे रखा कि वीडियो मेरा यहाँ से स्टार्ट हो और एंड जो है मैं अभी देखूँ कि एंड मेरा यहाँ पे हो, या फिर जैसे ही साउंड मेरा बाहर निकल रहा है जैसे ही यहाँ पे एंड हो मैं कर दूँगा ओके। तो इस वीडियो की ड्यूरेशंस उतना ही रहेंगे और ये जैसे देखिए यहाँ पे गया और यहाँ पे एंड हो गया, तो ये इस तरह से चलेगा videos. Now fade in fade out भी आप कर सकते हैं, यहाँ से इसका दे सकते हैं। आप वॉल्यूम चाहते हैं कि ये वॉल्यूम यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं। ये जो आपका है स्टार्ट ऑटोमेटिकली, यानी कि जब भी आप प्रेजेंट करेंगे तो स्टार्ट ऑटोमेटिकली करेंगे, या फिर on click in the click this sequence में करेंगे, या फिर व्हेन जब आप क्लिक ऑन करेंगे तभी ये ऑन होगा। इस तरह से आप उसको कर सकते हैं। रिवाइंड आफ्टर प्लेइंग, ठीक है, कि आप जब ये प्ले हो जाएगा तो ये दोबारा प्ले करता है, यानी लूप में चलेगा, लूप अंटिल स्टॉप जहाँ पे लिखा हुआ है। हाइड वाइल नॉट प्लेइंग, जब आप प्ले नहीं करेंगे तो ये ऑटोमेटिक हाइड हो जाए। ये सारा चीज़ें आप सेटिंग यहाँ से कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो सेटिंग्स आपको कम्प्लीटली समझ में आया होगा। जो हमारा नेक्स्ट है यहाँ पे वो है वर्किंग विथ वीडियो क्लिप्स, मैंने आपको बता ही दिया। Now adding working with audio files, कि Audio फाइल्स को कैसे हम इंसर्ट करेंगे, कैसे क्या चीज़ें करेंगे। तो मैं अभी इंसर्ट में जाता हूँ और यहाँ पे मीडिया एंड Audio में जा कर के दो Audio हमारे पास है कि Audio ऑन माई पीसी, यानी कि कोई मैं Audio यहाँ पे सेव करके रखा हूँ उसको मैं ले सकता हूँ, या फिर रिकॉर्ड Audio करके यहाँ पे मैं रिकॉर्ड कर सकता हूँ। मैं अभी रिकॉर्ड करने जा रहा हूँ तो ये रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई और यहाँ पे मैं जैसे ही रिकॉर्ड पे स्टॉप पे क्लिक करूँगा और मैं ओके करूँगा तो ये देखिए हमारे पास साउंड बन के आ गया है। मैं कुछ यहाँ पे सुन तो ये सार क्या चीज़ें हुआ कि इसने हमें यहाँ पर रिकॉर्ड करके हमारा जो ये था इसने यहाँ पे पुट कर दिया। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, अपना कोई भी Audio वगैरह इंसर्ट कर सकते हैं। अगर मान लीजिए Audio को जैसा सेम एज अ वीडियो जो था, आप में सारे ऑप्शंस यहाँ पे मिल जाते हैं। Audio trim, play background, play background में आप कर देंगे तो ये पूरा का पूरे जितना भी आपके पंद्रह बीस Slides हैं सभी के बैकग्राउंड में चलेगा। और मैं यहाँ पे ट्रिम का बात करूँ कि ट्रिम सेम एज उसी की तरह है कि आप स्टार्टिंग पॉइंट है, एंडिंग पॉइंट है, मैं यहाँ पे रखना चाहता हूँ कि स्टार्ट पॉइंट है और मैं एंड पॉइंट थोड़ा सा मैं आगे बढ़ा दूँ इसको और ओके कर दूँ। तो इसका ड्यूरेशंस का भी हम ट्रिम कर सकते हैं इस तरह से। I hope आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि आप Audio फाइल्स के साथ साथ कैसे काम कर सकते हैं। नाउ हमारा ट्रांजिशन है कि जैसे मैं अभी बात करूं यहाँ पर आकर के इंसर्ट स्लाइड में, कि इंसर्ट स्लाइड में जब बात मैं करूँगा कि जो ट्रांजिशन क्या होते हैं पहले, कि जब मैं इसको प्रेजेंट करूँगा फुल मोड में तो अभी देखेंगे कि मैंने सेकेंड स्लाइड पे आया तो कोई इफेक्ट नहीं दिखा। जो हमारा फर्स्ट स्लाइड था और सेकेंड स्लाइड जब आया तो इसके बीच में कोई इफेक्ट नहीं दिखा कि कैसा आया, स्टैटिक पूरा ये चला गया, चेंज हो गया। लेकिन मैं जब इनको मैं अब दिखाऊंगा आपको ट्रांजिशन होता क्या है कि जो है वो एनिमेशन, वैसा एनिमेशन जो किसी दो Slides के बिटवीन बीच में लगे होते हैं उनको हम ट्रांजिशंस बोलते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे जाऊँगा और इन तीनों Slides में मैं ट्रांजिशन अप्लाई करूँगा। सेम तरह का मैं अप्लाई करता हूँ पुश, ठीक है, और मैं इस पर अप्लाई कर देता हूँ स्प्लिट, और मैं इस पर अप्लाई कर देता हूँ रिवेल, और मैं अब जाकर स्लाइड शो दिखाता हूँ तो आपको देखना इफेक्ट है कि ऊपर आया, यानी कि ये था इस तरह से आया और ये इस तरह से आया। ठीक है, तो आप देख पा रहे हैं कि इनके बीच में ट्रांजिशन लगा हुआ है। इस ट्रांजिशंस का आप यहाँ से ड्यूरेशंस वगैरह भी सेट कर सकते हैं। कोई साउंड्स लगाना चाहते हैं उस ट्रांजिशंस पे वो भी लगा सकते हैं। अपना साउंड लगाना है अदर साउंड में जा करके कोई आप अपने लोकल फाइल से साउंड चूज करके वो भी लगा सकते हैं। ठीक है, और ये सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे इसमें तो बहुत सारा आपके तीन ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं कि subtle and existing and dynamic content, जो कि आप यूज़ कर सकते हैं अपनी आप Presentation में ट्रांजिशंस लगाने के लिए। नाउ अब हम बात करते हैं adding animation to an your object. अपने ऑब्जेक्ट पे कैसे आप एनिमेशन लगाएंगे। जैसे मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे इस वाले स्लाइड पे, और मैं इसको रिमूव करता हूँ, और रिमूव करने के बाद सपोज़ मैं बात करना चाहता हूँ कि पहले मेरे पास जो यहाँ पे स्लाइड है, पहले इनका एनिमेशन आए। तो मैं इसको सिलेक्ट करूँगा और मैं एनिमेशन पे जाऊँगा। एनिमेशन में आपको चार तरह के एनिमेशंस मिलते हैं यहाँ पे। पहला है एंट्रेंस, ये वो वैसे एनिमेशन है कि जब आप स्लाइड प्रेजेंट करोगे तो कोई भी एनिमेशन आपके स्लाइड में इंटर होंगी, जो एम्फेसाइज है कि स्लाइड में इंटर होंगी लेकिन वो फोकस करेगा। एग्जिट क्या है कि आपके स्लाइड में वो सारे ऑब्जेक्ट रहेंगे, सारे जिस पे अप्लाई होगा ये एनिमेशन, लेकिन जब आप प्रेजेंट करेंगे, जब उसको प्रेजेंट कर पाएंगे तो वो रिमूव हो जाएगा। और जो आपका मोशन पाथ है, ये जो क्या करता है कि आपको कोई पाथ डिफाइन करने में मदद करता है, जिसको आप पाथ डिफाइन कर सकते हैं और वो वैसा उस तरह से वर्क करेगा, राइट। तो चलिए एक बार हम लोग इनको एनिमेशंस को यूज़ करके भी देख लेते हैं। जैसे मैं अभी यहाँ पे लगाता हूँ फ्लाई इन, तो फ्लाई इन मैं चाह ये चाह रहा हूँ कि मेरा ये राइट साइड बॉटम से ना आकर के लेफ्ट साइड से आए। तो लेफ्ट साइड से कैसे आएगा, मैं इफेक्ट पे क्लिक करूँगा और मैं यहाँ पे मैं दूंगा फ्रॉम लेफ्ट, फ्रॉम लेफ्ट दूंगा तो ये लेफ्ट साइड से आएगा। मैं यही एनिमेशन जानना चाहता हूँ फ्लाई इन, बट मैं चाहता हूँ कि ये राइट साइड से आए। तो मैं क्या करूँगा, इफेक्ट ऑप्शन में जा करके यहाँ से चेंज कर दूंगा इसको फ्रॉम राइट, राइट ऑप्शन आ गया। मैं यहाँ पे जाना चाहूँगा और इसको मैं चाहता हूँ कि ये फ्लाई इन ही है बट बॉटम से है तो प्रॉपर है, बट मैं ये चाह रहा हूँ कि ये जब आए तो मैं फ्लाई इन होकर के राइट साइड, राइट साइड से आए, बॉटम से बॉटम भी छोड़ सकते हैं। ये मैं चाह रहा हूँ कि इस पर दूसरा आए, इस टाइम मेरा बाउंस होकर के आए इस तरह से, बट मैं चाहता हूँ यहाँ पे इफेक्ट ऑप्शन यहाँ पे नहीं है क्योंकि ये बाउंस इस इस तरह का तरीके से ही आता है, बाउंस होकर के आपका डिफ़ॉल्ट सेटिंग इसका जो है ये। तो अब मैं जब प्रेजेंट करने जाऊंगा तो अभी देखिए हमारे पास जब मैं गया तो हमारे स्लाइड में कुछ नहीं है, लेकिन जैसे ही मैं क्लिक करने जाऊंगा एक आया, दूसरा आया, तीसरा आया, चौथा आया, पांचवा आया। तो मैं जिस जिस तरह से अप्लाई किया था जैसे जैसे एनिमेशन यानी नंबरिंग से वन टू थ्री फोर फाइव, ये कब कब आया जब मैंने क्लिक किया। कैसे आपको पता चला कि मैंने क्लिक करने पे ही आएगा? यहाँ पे आप देख पाएंगे कि स्टार्ट लिखा हुआ है और ऑन क्लिक लिखा हुआ है कि जैसे ही आप क्लिक करेंगे तभी ये आपका जो एनिमेशन है वो स्टार्ट होगा। लेकिन मैं चाहता हूँ कि नहीं, जब मैं प्रेजेंट करूँ और ये ऑटोमेटिक वन बाई वन करके सभी आ जाए, तो मैं यहाँ पे क्या क्लिक करूँगा, फर्स्ट वाले को सिलेक्ट करके विथ प्रीवियस, विथ प्रीवियस कर दूंगा और इन सभी पे जा कर के सभी को सिलेक्ट करके स्टार्ट विद प्रीवियस नहीं आफ्टर प्रीवियस अब कर दूंगा। यानी कि ये सब क्या होंगे कि जीरो वाला जब प्ले हो जाएगा तब, तब उसके बाद ये सब क्या होंगे, प्ले होंगे। मैं अभी आपको स्लाइड शो करके दिखा दूँ, आया, ठीक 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 ठीक। अब मैं कोई क्लिक नहीं किया और ये ऑटोमेटिक एनिमेशंस स्टार्ट हुए, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ सेकंड वाले का कि सेम ऑप्शन मैंने लाया और मैं सबको सेलेक्ट किया और मैंने यहाँ पे किया एनिमेशन एंड रिमूव, मैंने कर दिया नन, कोई एनिमेशन नहीं चाहिए अब मुझे। तो मैं अभी एंट्रेंस वाला फर्स्ट वाले में दिखाया, मैं एग्जिट वाला दिखाता हूँ आपको। सेम ऑप्शन मैं एग्जिट वाले में यहाँ पे लगाता हूँ, जैसे एग्जिट में फ्लाई आउट, यहाँ पे देखिए फ्लाई इन और यहाँ पे क्या है फ्लाई आउट, ये बाहर जाएगा। अब सभी का सभी क्या जाएगा, बाहर जाएगा। देखिए फ्लाई आउट हो गया। तो मैं चाहता हूँ कि ये आया था इस स्लाइड में, किधर से आया था, लेफ्ट साइड से, तो ये जाए किधर, जाएगा किधर। मैं चाहता हूँ कि अब ये अगर राइट, ये जाए हमारा फ्रॉम ये राइट साइड जाए, तो मैं जाऊँगा इसको राइट साइड चला जाएगा। ये जो आएगा तो ये हमारा आएगा, इसमें भी मैं लगाना चाहूँगा एग्जिट वाला ही और फ्लाई आउट, लेकिन मैं इसको चाहता हूँ कि ये हमारा लेफ्ट जाए। तो अभी देख रहे हैं ना कि सेम मैं फ्लाई आउट फ्लाई ऐसे जा करके लगा रहा हूँ, लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ कि इस एनिमेशंस को मैं कॉपी भी कर सकता हूँ। जो मैंने एनिमेशन इस पर लगाया है उसको कॉपी भी कर सकता हूँ। कैसे? एनिमेशन पेंटर के जरिए मैं क्लिक किया और मैं इस पर लगा दिया, बट इसका डायरेक्शन क्या रखना चाहता हूँ मैं कि ये बॉटम में चला जाए, तो effect option and top bottom, इसको ही मैंने लगाया। ये कहाँ से आया था, नीचे से आया था। मैं इस अगेन इसको भी लगाना चाहूँगा, इस पेज से जा करके एनिमेशन पेंटर मैंने क्लिक किया, ये बॉटम में चला गया। मैं अब चाहता हूँ कि ये जो हमारा है बाउंस वाला था ना, तो मैं इसमें भी कोई ऐसा लगाता हूँ जो यस बाउंस करके ये चला जाए बाहर। देखिए बाउंस करके आया था, अब बाउंस करके बाहर चला गया, ठीक है। तो मैं अब अगर इसको प्ले करता हूँ, देखिए हमारा है, मैं क्लिक कर दूँगा बाहर चला गया, ये इधर चला गया, ठीक ठीक ठीक। लेकिन अब मैंने आपको बताया था कि इस स्लाइड में क्या था कि कुछ नहीं था, सब चीज़ आ रहे थे अंदर हमारे स्लाइड में आ रहे थे, लेकिन इसमें था सब था, लेकिन सब क्या जा रहे थे, बाहर जा रहे हैं, ठीक है। इस तरह से तो आपको ये डिफरेंस आपका स्लाइड में होता है, फ्लाई इन फ्लाई आउट, यानी कि एग्जिट ट्रांजिशन और आ, जो आपका एंट्रेंस ट्रांजिशन है उसके बीच। मैं अभी जाता हूँ यहाँ पे नॉन करता हूँ और मैं अब क्या करता हूँ कि इनको एम्फेसाइज यूज़ करता हूँ। जैसे देखिए अब मैंने वन वन किया, मैं इसको अब स्लाइड शो करूँगा तो भी देखिएगा जैसे मैं क्लिक करूँगा सभी इसने बताया कि ये ये स्लाइड है, एम्फेसाइज हुआ यानी कि कलर चेंज हुआ ताकि फोकस में लोग आ गया, ठीक है। इस तरह से हम एम्फेसाइज का यूज़ कर सकते हैं। नाउ अब हम बात करते हैं प्रिपेयरिंग द Presentation. अब Presentation जब आपने बना लिया, सारा चीज़ें आपने कर लिया, अब आप प्रेजेंटेशंस प्रेजेंट करने के लिए कैसे प्रिपेयर्ड होंगे? तो पहला आता है adding a speaker notes. Speaker notes क्या होता है मैं आपको भी दिखाऊंगा। जैसे मैंने इस स्लाइड पे कुछ ठीक चीज़ें लिखा हूँ, सपोज that मान लो आप ये प्रिंटर के बारे में है, अभी के लिए जस्ट सपोज कर लो कि ये प्रिंटर के बारे में है। मैंने प्रिंटर वाले स्लाइड पे गया and where is printer slide, yes, types of printer, where is types of printer, या इस स्लाइड पे गया और मैं चाह रहा हूँ कि जब मैं प्रेजेंट करूँ तो मुझे जो कुछ कंटेंट हो, कोई इंपॉर्टेंट चीज़ें हो जो मुझे दिखे, जो हमारा ऑडियंस है उसे ना दिखे। तो मैं क्या कर सकता हूँ कि इसको क्लिक जो ऐड यहाँ पे है, या फिर अगर ये नहीं रहेगा, ये अगर ऑफ है तो यहाँ पे आके नोट्स पे आके क्लिक करके यहाँ पे ये चीज़ ऐड कर सकते हैं। ये आपको दिखेगा कब, मैं आपको आगे बताऊंगा। बस मुझे अभी आपको यहाँ बताना था कि आप अपना स्पीकर नोट्स ऐड कैसे करेंगे, ठीक है। तो कहीं भी जिस भी स्लाइड पे आपको जाना है तो आप उस वहाँ पे जा करके स्पीकर नोट्स ऐड कर सकते हैं इस तरह से, click to add notes, click, ठीक है। अब ये दिखेगा कहाँ, मैं आपको दिखाऊंगा अभी जस्ट कुछ फ्यू मिनट्स में आपको मैं दिखाऊंगा कि ये चीज़ें कहाँ दिखेंगी आपको। Editing and printing handouts master. अब हैंड आउट, ये हैंड आउट मास्टर क्या होता है कि सपोज़ आप जा रहे हो और अपना जो आपने यहाँ पे नोट्स डाला है उसको आप प्रिंट करना चाहोगे तो उसको कैसे आप कंट्रोल करोगे। तो मैं अब जाता हूँ यहाँ पे व्यू एंड हैंड आउट मास्टर में जाता हूँ और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि हेडर ये और आपको थ्री Slides आपको इस तरह से आएगा। तो आप ये सारा का सारा कस्टमाइज़ कर सकते हैं कि आप हेडर रखना चाहते हैं, नहीं रखना। जैसे मैंने हेडर हटा दिया, मैंने डेट हटा दिया, तो डेट रखना चाहते हैं डेट रख लीजिए, फुटर हटाना चाहते हैं फुटर हटा दीजिए। तो जो भी आप हटाना चाहते हैं, जो भी ऐड करना चाहते हैं, वो सारा का सारा चीज़ें यहाँ पे कोई बैकग्राउंड, जबकि आपका प्रिंट हो जो हेडर वगैरह वहाँ पे बैकग्राउंड पे आए। जैसे मैंने अभी, आप कलर ध्यान रखिएगा, जो मैंने कलर ऐड किया ना यहाँ पे, या फिर मैं दूसरा कोई कलर ले लेता हूँ, ग्रेडियंट्स इस तरह से। तो आप देखना कि जब ये ना मैं प्रिंट करूँगा हैंड नोट्स तो वो इस तरह से दिखेगा। मैं अभी क्लोज मास्टर व्यू कर देता हूँ और मैं अभी आपको प्रिंटिंग भी है ना तो प्रिंट बता ही देता हूँ। मैं जैसे गया फाइल पे एंड प्रिंट पे जाऊँगा और प्रिंट पे जाने के बाद यहाँ पे मैं सेलेक्ट करता हूँ प्रिंट करंट, ठीक है, प्रिंट करंट में ही रहेगा, ठीक है, नो इशू। और मैं जाता हूँ यहाँ पे जैसे फुल पेज स्लाइड जो है मैं उसको यूज़ ना करके मैं यहाँ पे आता हूँ हैंडआउट्स में और मैं यहाँ पे थ्री बाई थ्री स्लाइड लेता हूँ। तो मैंने देखा, आपको बताया था कि कलर आप ध्यान रखेंगे कि देखिए जो भी कलर आपने ऐड किया था वो कलर यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, कलर आ रहा है ना, और स्लाइड यहाँ पे तीन Slides आ रही हैं। अब यहाँ पे आपको प्रिंट करना है तो बस प्रिंट पे आप क्लिक कीजिए। अब अगर आपका प्रिंट यहाँ पे सेव हो जाएगा क्योंकि मैंने प्रिंटर कनेक्टेड नहीं है, तो यहाँ पे मैं प्रिंट प्रिंट करके यहाँ पे और एज अ पीडीएफ ही एक्सपोर्ट हो जाएगा। तो ये आपका हैंडआउट्स क्या हो गया, प्रिंट हो गया यहाँ पे। नाउ रिहर्सिंग या Presentation. रिहर्सिंग मीन्स कि आप सपोज that किसी Presentation के लिए जा रहे हैं और Presentation पे प्रेजेंट करना चाहते हैं, ठीक है, तो आप एक रिहर्सल करते हैं कि एक पर्टिकुलर स्लाइड पे मुझे कितना टाइम स्पेंड करना है। तो जैसे मैं अगर जाऊँ और यहाँ पे हमारे पास चार Slides हैं, मैं इनका जो ट्रांजिशन है इनको हटा दूँ पहले, इस पर ट्रांजिशन, नॉन ट्रांजिशन यानी ट्रांजिशन नहीं लगा हुआ है। तो अभी देखना, मैं वैसे लेता हूँ जो कि आपको समझ में आए। इन मैं five six seven eight eight slide तक, यानी चार स्लाइड है मेरे पास, इन पे मैं रिहर्सल करूँगा। तो मैं जाऊँगा यहाँ पे view, review, sorry slide show, और स्लाइड शो में मैं जा कर के यहाँ पे रिहर्स टाइमिंग, रिहर्स टाइमिंग दिख रहा है, इस पर मैं क्लिक करूँगा। तो जैसे ही मैं ये, ये हमारा पूरा का पूरा यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। तो ये इसने मेरे यहाँ पे गया। मैं अब बात करूँगा कि मैं अभी बात करने जा रहा हूँ कंप्यूटर फंडामेंटल के बारे में। आ, मेरा ये इस तरह से एनिमेशन होता है, आ, मैं इस तरह से बात करूँगा। ये हमारा एग्जिट एनिमेशन है, आ, ये हमारा एम्फेसाइज एनिमेशन है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि अभी यहाँ पे three seconds four seconds timing जा रहा है। तो टोटल यहाँ पे दो तरह की चीज़ें होती हैं। ये जो आपका है ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन जो जा रहा है, ये आपकी टोटल Slides की टाइमिंग होती है, और ये जो टाइमिंग है ये स्लाइड टाइमिंग होती है, यानी कि इस पर्टिकुलर स्लाइड पे मैंने टाइम कितना स्पेंड किया। मैं जैसे ही राइट क्लिक करूँगा और मैं यहाँ पे पॉज रिकॉर्डिंग कर देता हूँ, या फिर यहाँ पे डायरेक्ट मैं, या फिर आप एग्जिट भी यहाँ पे या इंड शो पे क्लिक करेंगे तो और यहाँ से आपके पूछेगा टोटल स्लाइड आपका ये हुआ, यस कर दीजिए। तो अभी आप देखेंगे कि फर्स्ट पे और ये ट्रांजिशन पे मैं दिखाऊंगा आपको, तो इन पे सारे के सारे पे अप्लाई हो गए कि इस स्लाइड पे आपका देखिए फोर, इस स्लाइड पे मैंने ज़्यादा टाइम स्पेंड किया, ये ट्वेंटी आ गया। तो उस तरह से आपको ये सारे के सारे क्या होते हैं, आप अपने रिहर्सल टाइमिंग को भी रिकॉर्ड कर सकते हो। Now adding and view comments. तो कमेंट्स क्या होता है, कमेंट्स कैसे ऐड करते हैं, कैसे उनको हम टैकल करते हैं। तो देखिए कमेंट्स ऐड करना क्या होता है कि मैं यहाँ पे जाऊँगा इंसर्ट में और यहाँ पे आपको दिखेगा कमेंट। मैंने कमेंट इंसर्ट किया, तो मैं चाह रहा हूँ कि इस कमेंट में मैं लिखूँ कि चेंज द टाइटल. मैंने किया चेंज द टाइटल, मैंने सेंड कर दिया, ठीक है। अगर अब कोई आया वो देखेगा यहाँ पे कमेंट्स को, तो कमेंट्स ऐसे रिमूव ओपन भी कर सकते हैं या सिंपली यहाँ से क्लोज कर सकते हैं। तो कमेंट आपको जो किसी को आपने Presentation शेयर किया वो सारा चीज़ यहाँ से क्या कर सकता है, लर्न कर सकता है कि आप उन वो कैसे क्या कमेंट किया गया है, क्या चेंजेस करने हैं नहीं करने हैं, वो सारा चीज़ें, या फिर कोई भी इंफॉर्मेशन के लिए आप कमेंट कर सकते हैं। तो इस तरह से हम कमेंट ऐड करते हैं। कैसा रिमूव करते हैं, सपोज that ये कलम कॉलम कमेंट का आपने चीज़ें वर्क कंप्लीट कर दिया, तो आप सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे Delete thread, resolve thread, तो रिजॉल्व थ्रेड पे क्लिक कर देंगे तो ये कमेंट आपका रिजॉल्व हो गया और देन डिलीट कर दीजिए इसको, नो कमेंट। अब यहाँ पे कमेंट क्लिक करेंगे तो कोई कमेंट नहीं है। इस तरह से आपका कमेंट क्या हुआ, रिजॉल्व हो गया। तो उस तरह से आप उस कमेंट्स को टैकल कर सकते हैं। Now reviewing and comparing change with others. अभी आपको मैं ये ऐसे बता पाऊँगा कि मेरे पास मान लीजिए दो Slides हैं, ठीक है। मैं अगर देखना चाहूँ यहाँ पे इसका मैं अगर एक वर्बली आपको ओवरव्यू दे देता हूँ कि क्या होता है कि जैसे एक्सेप्ट चेंजेस, और मैं एक ना फाइल क्रिएट करता हूँ, न्यू Presentation, ये डिज़ाइन वाला ही मैं क्रिएट किया। मैंने यहाँ पे इस चीज़ों में मैंने कोई चेंज नहीं किया। मैंने इसको सिंपली किया file save as this PC या फिर डॉक्यूमेंट्स जो भी है दिस पीसी मैं यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे मैं PowerPoint में ही सेव कर देता हूँ, स्कूल नाम से सेव हो गया। और मैं अगेन अब इसमें ना कुछ चेंजेस कर देता हूँ, जैसे मैं इस टेक्स्ट को बड़ा कर दिया, मैंने यहाँ पे गया और इसको मैंने सेव चेंज में नहीं, अब फॉर्मेट में जा कर के या चार्ट डिज़ाइंस में जा कर के मैंने चार्ट डिज़ाइन क्रिएट कर दिया, इसको जा कर के मैंने ये चेंजेस कर दिया, इसका मैंने कलर चेंज कर दिया और मैंने इसको यहाँ पर आकर के मैं थैंक यू को, थैंक यू का भी मैंने कलर चेंज कर दिया और इसका भी मैं कलर चेंज करता चाहता हूँ। मैं डिज़ाइन अपना क्रिएट कर रहा हूँ इस तरह से, और यहाँ पे आने के बाद इसको मैंने दिया रेड इस तरह से। अब मैं इस फाइल को जा कर के सेव एज अगेन यहाँ दिस पीसी अगेन वहीं पे, बट मैंने इसको स्कूल वन करके सेव किया, सेव कर दिया। अभी हमारे पास दो प्रेजेंटेशंस अवेलेबल हैं, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि जो मैंने स्लाइड वन और स्लाइड ये स्कूल जो है और स्कूल वन, ये दो Presentation है और दोनों को मैं कंपेयर करना चाहता हूँ कि क्या चीज़ किसमें अलग है किसमें नहीं है, ठीक है। तो मैं अब जाऊँगा यहाँ पे फाइल इन्फो, यहाँ पे मैं एक बार इसको चेंज कर लेता हूँ, where is options to compare the slides, या यहाँ पर रिव्यू में कंपेयर ऑप्शंस आपका है, कंपेयर में मैं क्लिक करूँगा और जो uh, वो मैंने uh, जो रखा है यानी कि जो स्कूल वाला है मैं उसको ओपन करूँगा। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे स्कूल वाले जो मुझे मिल जा, स्कूल स्कूल या ये रहा स्कूल आपका, मैंने इसको मर्ज किया और मर्ज करने के बाद अभी आप देख रहे हैं कि कहाँ कहाँ पे चीज़ें चेंजेस हैं। जैसे मैंने ये जो हमारा स्कूल डिज़ाइन से ये चेंजेस है, यहाँ पे इसने बता रहा है कि जो मेरा प्रीवियस Presentation है और इसमें क्या अंतर है कि text format size colour change, मेरा नेम भी आ रहा है यहाँ पे, और यहाँ पे पैराग्राफ फॉन्ट स्टाइल भी चेंज है। तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और क्या है एक्सेप्ट ऑल, यानी कि एक्सेप्ट कर लूँगा। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा और एक्सेप्ट पे कर दूँगा तो ये एक्सेप्टेड हो, हो जाएगा कि जो मेरा प्रीवियस था उसको मैंने एक्सेप्ट किया, जिसे कंपेयर कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मैंने अपना चेंज किया था। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ इस स्लाइड पे, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो आ, था कि मैं चाहता हूँ कि नहीं जो प्रीवियस वाला है उसको मैंने ये तो चेंज कर दिया, यहाँ पे नहीं चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा ये और मैं कर दूँगा रिजेक्ट। तो अभी देख पा रहे हैं कि उस Presentation से जो मेरा Presentation है, दो Presentation मैंने बनाया था, उनको कंपेयर कर पा रहा हूँ, क्या चेंजेस हैं इसमें क्या नहीं है, वो सारा का सारा चीज़ें हम लोग इस तरह से कंपेयर कर सकते हैं। मैं अभी इसको डन सेव करता हूँ, मुझे सेव नहीं करनी है। आई होप आपको ये चीज़ें क्लियर हुई होंगी कि कैसे हम अपने दो Presentation जो सेम कैटेगरी जो दो लोगों ने बनाया है उनको कैसे हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। नाउ डिलीवरिंग योर प्रेजेंटेशंस, कि हम प्रेजेंटेशंस कैसे देंगे। तो Presentation प्रेजेंट करने का एक तरीका होता है कि स्लाइड शो मोड करना। तो यहाँ पे आप जब जाएंगे स्लाइड शो मोड, तो ये आपका मोड वो होता है जब यहाँ पे जो भी जहाँ पे आपका कर्सर है, ये जो जिस स्लाइड पे आप सेलेक्ट किए हैं वहाँ से ये प्रेजेंटेशंस को स्टार्ट करते हैं, यानी कि फ्रॉम द करंट स्लाइड। तो आप स्लाइड शो बटन यहाँ पे जाएंगे टैब में और दो ऑप्शंस आपको मिलते हैं, फ्रॉम बिगनिंग और फ्रॉम करंट स्लाइड। दो तरह के आपके यहाँ स्लाइड्स होते हैं, फ्रॉम करंट और फ्रॉम बिगनिंग। तो जो फ्रॉम करंट होता है यानी कि जिस स्लाइड पे आप हैं वो स्टार्ट होता है एफ फाइव बटन से। एफ फाइव से जब भी आप स्टार्ट करेंगे तो ये क्या होगा, यहाँ पे आप जाएंगे होवर करेंगे तो आप देखेंगे shift F five from current slide. मैं अगर इस पर हूँ, एफ फाइव प्रेस किया, यहाँ से इस पर क्लिक किया एफ फाइव, ठीक है। एफ फाइव से होता है फ्रॉम बिगनिंग, ठीक है, एफ फाइव से from beginning and shift F five से होता है आपका फ्रॉम करंट स्लाइड। अगर मैं शिफ्ट एफ फाइव यूज़ करूँगा तो देखिए करंट स्लाइड कैसे, यहाँ पे हूँ मैं, शिफ्ट एफ फाइव किया, ये आया, और बिगनिंग से कहीं भी स्लाइड पे हो आप, किसी भी स्लाइड पे हो आप एफ फाइव प्रेस करोगे तो फ्रॉम स्टार्टिंग पॉइंट से ही आपका वो जो Presentation स्लाइड शो स्टार्ट होगा वो वहाँ से स्टार्ट होगा। कस्टम स्लाइड शो में भी आप क्या कर सकते हो, कस्टम स्लाइड शो में जा करके आप स्लाइड को कस्टम क्रिएट कर सकते हो कि आपको मान लो बीस स्लाइड है, तीस स्लाइड है, आप चाहते हो कि आपके पास अलग अलग टीम्स हैं, प्रोडक्ट टीम है, मैनेजर हैं, उनको किसको किसको शो करने हैं, तो आप अलग अलग ऑडियंस यहाँ पे सेट कर सकते हो। जैसे न्यू में गया, गया मैं गया, सपोज दैट मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि ये जो हमारा है प्रोडक्ट टीम के लिए है, प्रोडक्ट टीम के लिए मैं ये बना रहा हूँ, तो मैं चाहता हूँ कि उनको बस first slide, second, third, fourth and fifth, fifth तक ही दिखाना है। भाई मैं ऐड करूँगा और मैं ओके कर दूँगा। यहाँ से आप उनकी ऑर्डर भी चेंज कर सकते हैं, जैसे अप पहले ये, जन ये, देन ये, इस तरह से आप ऑर्डर भी और ओके कर देंगे। और यहाँ पे शो पे क्लिक करेंगे तो आप यही Presentation उनको बस दिखा सकते हैं। और जैसे ये होगा एंड, ये Presentation एंड हो जाएगा। ठीक है, तो आप इस तरह से भी custom slide show product team जैसे आगे यहाँ पे मैंने क्रिएट किया, तो आप अलग-अलग तरह से भी आप क्रिएट करके उन ऑडियंस को आप एक ही Presentation को अलग-अलग ऑडियंस के लिए क्रिएट कर सकते हो। ठीक है, इस तरह से ये चीज़ें हो गए। अब जैसे है कि आपको मैं यहाँ पे बता रहा था स्लाइड शो के दौरान ही, जैसे मान लो आप स्लाइड शो कर दो, यहाँ पे स्लाइड शो, तो यहाँ पे आपको ना छोटे-छोटे ऑप्शंस दिखाई देते हैं, जैसे आपको मैग्नीफाई वगैरह करने हैं, जैसे राइट क्लिक किया आपने और जूम इन करना चाहोगे, ये जूम इन हो गया। ठीक है, तो इस तरह से आप अपने zoom in zoom out right click करो और ये जूम आउट हो जाओगे। ठीक है, यहाँ पे आप आओगे यहाँ पे तो आपको एक और ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि शो प्रेजेंटर व्यू, ये आप देख पा रहे हो। मैंने आपको बताया था कि मैं आपको दिखाऊंगा कि आपको जब जब आपके पास ना दो स्क्रीन्स होते हैं, आपका लैपटॉप है एक और प्रोजेक्टर है जो आपको ऑडियंस को देख रहा है, जो लैपटॉप है आपको दिख रहा है, तो आप इस मोड को यूज़ करके आपने स्लाइड प्रेजेंट करेंगे तो वो सारा चीज़ें क्या होगा कि आपको ना ए जो ऐड नोट्स मैंने किया था, जो ऐड नोट्स है आपका, वो मैं दिखाने जा रहा हूँ यहाँ पे। देखिए यहाँ पे जो मैंने ऐड नोट्स किया था प्रिंटर में, आपको याद होगा कि प्रिंटर के टाइप मैंने यहाँ पे नोट्स ऐड किया था और मैंने आपको बताया था कि मैं बताऊंगा कि इसका ये क्या यूज़ है। तो जो भी ऑडियंस को है वो आपका वो ये स्क्रीन दिखेगा और आपको ये स्क्रीन दिखेगा, यानी कि नेक्स्ट स्लाइड जो कौन सी स्लाइड आने वाली है वो यहाँ पे दिखेगा, और जो आपको क्या बोलना है इस स्लाइड के बारे में वो सारे के सारे चीज़ें क्या यहाँ पे आपको ये आपका होगा। ठीक है, तो इस तरह से अगर आपको एग्जिट करना है तो एंड शो पे क्लिक कर दीजिए, यहाँ पे एंड स्लाइड शो, तो आप बाहर आ जाएंगे इस तरह से। ओके, नाउ मैं अब बात करूंगा आपको, मैं यहाँ पे आ जाता हूँ कि आप कैसे ना एनोटेट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपको एनोटेट वगैरह करना है, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताता हूँ आपको। Just just a second. Using presenter view, ये आपको मैंने बता ही चुका, ये आप ऑप्शन आता है आपका। तो इसमें क्या होता है कि जैसे आप यहाँ पे आ रहे हो, इस स्लाइड को प्रेजेंट करने जा रहे हो और आपको कुछ कलर वगैरह चाहिए, जैसे यहाँ पे पेन है तो पेन मैंने ले लिया, तो पेन से क्या होगा कि आप कोई भी चीज़ यहाँ पे लिख सकते हो। ठीक है, और यहाँ पे जैसे आओगे आप, यहाँ पे हाइलाइटर है तो आप हाईलाइट भी करके दिखा सकते हो कि ये दिस इज़ द हाईलाइटर. ठीक है, इस तरह से यहाँ पे आप आओगे और यहाँ पे आपको लेज़र पॉइंटर जो कि आपको फोकस कर सकते हो इन सारी चीज़ों को। ठीक है, और इरेज करना चाहते हो आप, कोई भी कर दिए, आप इरेज भी कर लो यहाँ से।
नहीं, यहाँ पे कलर भी यूज़ कर सकते हो, जैसे हाइलाइटर का आप कलर यहाँ पे चेंज कर लो। यहाँ पे आप पेन लिए हो तो पेन का भी कलर आप, जैसे मैंने पिछले बार रेड लिया था, मैं अभी यहाँ पे येलो ले लेता हूँ इसका कलर, तो मैंने येलो से लिख दिया। तो आप यहाँ पे एनोटेटिंग वगैरह सारा चीज़ें कर सकते हैं। जैसे जूम वगैरह करना है तो यहाँ पे ले लो और ये आपको जूम कर सकते हो। मैंने पेन रख दिया और यहाँ पे जूम मैंने लिया और जूम करेंगे यहाँ पे, तो जूम इस तरह से आप जूम एरिया भी विदाउट स्लाइड शो से बाहर गए आप चीज़ों को जूम करके दिखा सकते हो। मैं डिस्कार्ड करता हूँ कि जो चीज़ें मैंने एनोटेट किया था उसको मैं नहीं रखना चाहता हूँ, वो मैंने डिस्कार्ड कर दिया। ठीक है, तो इस तरह से आप वो सारी चीज़ें रख सकते हो। एक चीज़ आता है हाइड स्लाइड शो। जैसे मान लो कि मैं मेरे मैंने ये अपने ऑडियंस के लिए, इस प्रोडक्ट टीम के लिए मैंने अपना वो तो बता बना दिया कि ये चीज़ें हैं, बट मैं सपोज that किसी को मैंने टीम नहीं क्रिएट किया और मैं प्रेजेंट कर दिया, मैं बट मैं चाहता हूँ कि ये तीनों ऑप्शंस हमें नहीं दिखे, तो मैं हाइड स्लाइड शो कर शो कर दूंगा और मैं जैसे ही इसको प्रेजेंट करूँगा देखिए हमारा जंप ही डायरेक्ट आया, बीच का गायब हो गया। तो इस तरह से हम हाइड स्लाइड शो भी कर सकते हैं। ठीक है, मैंने रिहर्सल ये सब बता दिया, अब एक रिकॉर्ड बचे हुए इसको हम लोग आगे देखेंगे अभी। ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया setting of slide show and custom show. ठीक है, now reusing and sharing presentation, reusing saving the custom theme. जैसे Reusing का मतलब हुआ कि कैसे हम अपना कस्टम थीम यूज़ करेंगे, कस्टम थीम कैसे सेव करेंगे। तो सिंपल क्या है, आप जाएंगे डिज़ाइन में और यहाँ पे जाएंगे यहाँ पे और यहाँ पे सेव अ करंट थीम, यानी कि जो आपने थीम बनाया उसको सेव कर सकते हैं। यहाँ पे नेम दे करके सेव कर दीजिए, ये सेव हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से आप अपना कस्टम थीम भी सेव कर सकते हैं। Inspecting a presentation for stray comments. अब देखिए, जैसे मान लीजिए कि किसी ने कमेंट किया, क्या किया, वो सारा का सारा हम इंस्पेक्ट करते हैं अपने Presentation को। कैसे करते हैं, फाइल में आएंगे, इन्फो में आएंगे और यहाँ पे इंस्पेक्ट और इंस्पेक्ट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कर दीजिए यस। और इसको क्या बोल रहा है कि अब पहले इसको सेव कर लीजिए इंस्पेक्ट डॉक्यूमेंट्स को, और मैंने कर दिया यहाँ पे आ, सेव। ठीक है, अब ये पूछ रहा है कि आप क्या क्या यहाँ पे इंस्पेक्ट करना चाहते हैं, क्या क्या उन उस डॉक्यूमेंट्स में देखना चाहते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे क्या करना चाहता हूँ कि मैं इंस्पेक्ट ऑल पे क्लिक करूँगा। अभी देखिए यहाँ पे ये आ रहा है कि आ, जो कमेंट्स है, कोई कमेंट्स यहाँ पे है, ये सारी चीज़ें हैं, तो मैं करता हूँ remove all comments, yes all done, loading, और ये कंप्रेशन प्रोग्रेशन, ये आप क्या करेगा हमारा वो चीज़ों को रिमूव कर देगा। Completed, completed and then close कर दीजिए, रिमूव कर दिया। More info and then remove all.
और रीइंस्पेक्ट इंस्पेक्ट हो गया। और जैसे ही ये हमारा टोटल का टोटल ग्रीन हो गया, ये मोर इन्फॉर्म है, मैं नहीं जाऊँगा अभी इसको लिए डॉक्यूमेंट्स, मैं क्लोज़ कर दूंगा। तो मैंने इस तरह से हम अपने डॉक्यूमेंट को इंस्पेक्ट भी करते हैं कि कोई हमारा कमेंट्स वगैरह है, सारी चीज़ों को मैं ऑटोमेटिक एक ही बार में डिलीट कर सकता हूँ वहाँ से देख करके चीज़ें। Now saving the presentation as a template, हम अपने Presentation को एज अ टेम्पलेट कैसे सेव करते हैं। अभी हमने पिछले वीडियोज़ में हमने देखा था कि हमने कैसे उस Presentation को एज अ थीम कैसे इंसर्ट किया था, कैसे रखा था। नाउ अब हम देखेंगे कि हम अपने Presentation को एज अ टेम्पलेट कैसे उनको हम सेव करते हैं। तो आप जाएंगे फाइल में, सेव एज पे जाएंगे, जहाँ भी आपको सेव करना है, मैं अभी करंट PowerPoint डॉक्यूमेंट में सेव करता हूँ। और यहाँ पे आप जो सेव एज टाइप दिख रहा है, यहाँ पे आप जा करके आपको एक मिलेगा यहाँ पे Presentation टेम्पलेट करके, ठीक है, Microsoft PowerPoint टेम्पलेट। यहाँ पे देखेंगे माइक्रो एनेबल टेम्पलेट और माइक्रोसॉफ्ट टेम्पलेट, तो ये सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे सेव कर देंगे। तो आप इस तरह से अपने Presentation के टेम्पलेट्स को भी सेव कर सकते हैं। नाउ प्रिंटिंग योर प्रेजेंटेशंस, मैंने आपको कुछ पहले हैंड जो हैंड हैंडआउट्स हैं उनको प्रिंट करने का बताया था, लेकिन अभी मैं पूरे Presentation कैसे प्रिंट करते हैं उनको मैं बता रहा हूँ। नाउ प्रिंट पे जाएंगे, अभी मैं हैंडआउट्स है, मैं अभी जाता हूँ सिंगल फुल पेज, ठीक है, फुल पेज, और मैं यहाँ पे जाता हूँ या फिर पेज नोट्स, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फुल पेज को प्रिंट करना चाहता हूँ और प्रिंट करना चाहूँगा, तो मैं प्रिंट पे क्लिक किया और ये पूरा का पूरा हमारा प्रिंट सेव जो पीडीएफ फॉर्मेट में ही सेव हो जाएगा। बिकॉज हम मेरे पास प्रिंटर नहीं है तो मैं प्रिंट नहीं कर पा रहा हूँ, तो वो सेव करके रख ले रहा है। नाउ मैं अभी बात कर दूँगा आपको, तो इस तरह से आप नेम दे करके कुछ भी आप इसको यहाँ पे सेव कर सकते हैं, ठीक है। मैं अभी बात करूँगा यहाँ पे जा करके recording and narrating the slide show, ठीक है। मैं स्लाइड शो में आया और ये आ, यहाँ पे मैं गया तो नरेटिंग में क्या होता है कि जी जो भी आप नरे नरेट करोगे, जो स्टोरी बताओगे, वो उस पर्टिकुलर Slides पे रिकॉर्ड होते जाता है और वो आप चीज़ों को क्लियर ये करते हो। जैसे मैं यहाँ पे गया और मैं रिकॉर्ड स्टार्ट कर रहा हूँ, तो ये क्या करेगा कि अब रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर, यहाँ पे रिकॉर्ड जो है ये रिकॉर्ड स्टार्ट प्ले स्टॉप, तो मैं रिकॉर्ड पे क्लिक कर दिया, अब ये स्टार्ट होगा। यहाँ पे आप जो भी चीज़ें जा रहे हो रिकॉर्ड होती जा रही हैं, वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे रिकॉर्ड हो रही हैं। मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ, मैं ये कर रहा हूँ, सारे का सारा चीज़ें मेरा ये इस यहाँ पर रिकॉर्डिंग होती जा रही हैं। मैं जब भी स्टॉप रिकॉर्डिंग करूँगा, यहाँ पे स्टॉप रिकॉर्डिंग, ये रिकॉर्डिंग हमारा स्टॉप हो गया। अब मैं क्लियर यहाँ पे सेटिंग में जा कर के इंड शो कर दूँगा, ठीक है, रेज इंड शो या क्लोज़, मैंने क्लोज़ किया तो ये हमारा क्या हुआ कि जो रिकॉर्डिंग्स है, मैं अब ये स्लाइड शो में करके दिखाता हूँ आपको।
अब देखिए जैसे ये चीज़ें नरेटिंग वाला था कि आपको मैं मे बी ऑडियो ना सुनाई दे कि, लेकिन आपको यहाँ पे एक स्पीकर नोट दिख रहा है कि इस स्लाइड पे मैंने क्या क्या बोला है, क्या रखा है, वो सारे के सारे चीज़ें यहाँ पे दिख रही हैं, राइट। तो ये मैं क्या करता हूँ, पर्टिकुलर हर स्लाइड पे उनका जो जिस जहाँ पे मैंने ये ऑटोमेटिक ब्रेक करके जो आपका Audio है उनको उस स्लाइड पे पुट कर देता है। कौन सा ऑप्शन? रिकॉर्ड नरेटिंग वाला, ये वाला, ठीक है। इस तरह से आपको I hope ये चीज़ समझ में आया होगा। Saving your presentation as a video, suppose आप इस Presentation को एज अ वीडियो कोई एनिमेशंस वगैरह लगाए हो, तो मैं चाहता हूँ कि ये मैंने सेलेक्ट कर लिया तीन वीडियोस और मैं यहाँ पे फाइल में गया और यहाँ पे जाऊँगा एक्सपोर्ट में and export as a videos. यहाँ पे आप डिफाइन कर सकते हैं उनका रेजोल्यूशंस वगैरह और देन क्रिएट वीडियो। ये आपका आता है second spends on each slide, second spend on each slide means कि आपके हर स्लाइड पे, जैसे तीन स्लाइड है तो आपके टोटल ड्यूरेशंस कितने हो जाएंगे, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। तो ये फिफ्टीन सेकेंड्स तक आपकी जो वीडियो का ड्यूरेशंस होगा अराउंड फिफ्टी टू ट्वेंटी सेकेंड्स। तो मैं क्रिएट अ वीडियो पे क्लिक करूँगा और जैसे ही ये वीडियो पे नेम आएगा, मैं अभी इसको डाउनलोड में सेव करता हूँ और मैं इसको सेव कर दूंगा यहाँ पे। तो ये वीडियो जहाँ पे देख पा रहे हैं creating videos computer fundamental dot M P four, ये यहाँ पे क्रिएट हो रही है। तो it take a few minutes to complete this process, then आप उस वीडियोस को आप जिस फोल्डर में सेव किए हैं उसको आप देख सकते हैं, ठीक है। तो मैं अभी आपके लिए मैं सिंपल बस वीडियो जैसा होता है वो सिंपल क्रिएट कर देगा, तो आप इसको करके खुद देख लेना। मैं अभी टाइम वेस्ट नहीं करूँगा यहाँ पे, तो मैं इसको कर दिया क्लोज, ठीक है। Now exporting the presentation as a P D F और जेपैग। तो मैंने यहाँ पे गया file, save as this PC and PowerPoint documents, and यहाँ पे मैं गया कंप्यूटर फंडामेंटल्स, और उसके बाद मैं यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे सेव कर दूंगा as a P D F and save. मैं ये सेव करूँगा तो ये पूरा का पूरा Presentation हमारा as a P D F save हो जाएगा। जब से आप देख पाएंगे कि हमारा पीडीएफ में पूरा का पूरा ये Presentation क्या हुआ, सेव हो गया, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पे कि जेपीईजी में यानी कि इमेज में कैसे हम इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। कि जैसे मान लो कि ये हमारा फ़ोटोज़ है, जैसे फ़ोटोज़ वाला ये वाला, मैं इसको चाहता हूँ कि ये जो हमारा है एज अ फ़ोटो एक्सपोर्ट हो, तो मैं जाऊँगा file, save as this PC, जहाँ भी रखना चाहता हूँ मैं, जैसे PowerPoint में रखना चाहता हूँ या फिर मैं डाउनलोड में रखना चाहता हूँ, यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे अलग अलग आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे, जैसे डॉट एम पी फोर यहाँ से भी डायरेक्ट सेव कर सकते हो, और यहाँ पे पी डी एफ है और देन पी एन जी, और यहाँ पे आप सर्च करोगे जेपीईजी, यहाँ पे sorry I am not PowerPoint, where is JPEG format, P P T and then JPEG.
JPEG file interchange JPG and the PNG यहाँ पे है। तो आप मैं जेपीजी पे क्लिक करता हूँ और देन सेव पे क्लिक करूँगा। तो यहाँ पे पूछेगा ऑप्शन आपसे file all slides and just this ones, तो मैं क्लिक करूँगा यहाँ पे जस्ट दिस वंस पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा ये हमारा फ़ोटो क्लिक हो गया, यानी कि इंसर्ट हो गया। जैसे कैसे देखूँगा मैं इसको, यहाँ पे मैं आपको दिखा भी पाऊँगा कि आ, अभी जो मैंने क्रिएट किया है फ़ोटो, यहाँ पे देखिए आप, ये फ़ोटो रहा जो आपका स्लाइड पे था, तो उसको उसने एज अ इमेज कन्वर्ट कर दिया। तो ये था हमारा how to export our presentations as a PDF और अ जेपैक। नाउ मैं sharing the presentation with others. जब आपको Presentation share करना है तो आप जैसे आपके पास पेड वर्जन्स हैं ऑफिस के या और वो आपके वन ड्राइव से कनेक्टेड हैं, तो आप अपने प्रेजेंटेशंस को अपने वन ड्राइव में सेव करके इनको share कर सकते हो। जैसे मैं सेव आज करूं और इनको मैं अपने ड्राइव में सेव करूं तो ये ऑटोमेटिक आप उसको लिंक के थ्रू share कर सकते हो। लेकिन ऐसे नहीं share कर पा रहे हो तो यहाँ पे share बटन पे जैसे दिया है share, और share पे क्लिक करने के बाद सेव टू क्लाउड आ रहा है, यानी कि पहले आपको क्लाउड पे सेव करना पड़ेगा और क्लाउड पे कहाँ सेव होगा, वन ड्राइव में। जैसे गूगल ड्राइव आप देखते हो वो क्या है, गूगल का वर्क स्पेस है, क्लाउड स्टोरेज है, एंड जो वन ड्राइव है वो माइक्रोसॉफ्ट का अपना क्लाउड ड्राइव है, ठीक है, क्लाउड स्टोरेज है। तो वहाँ पे सेव होगा और उस लिंक को कॉपी करके आप दूसरे के साथ share कर सकते हो या फिर डायरेक्ट एज ए अटैचमेंट भी भेज सकते हो। जैसे मैं फाइल पे जाऊँ और यहाँ पे मैं share पे क्लिक करूँ और share पे हम देख पाएंगे email present online, share with people. तो मैं share विथ पीपल पे क्लिक करूँगा तो ये हमारा क्या करेगा, जो मैं जो मेरे पीपल यहाँ पे कनेक्टेड हैं वो कर सकते हैं। जैसे आप ऑफिस 365 का, का सब्सक्रिप्शन ले रहे हो तो वहाँ पे ज़्यादातर ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। जैसे ईमेल मैं करना चाहता हूँ कि save as a PDF, send as XP, send as inter, send as attachment पे क्लिक करूँगा तो ये हमारा क्या करेगा, आउट आउटलुक ओपन करेगा और आउटलुक ओपन होने के बाद ये साइन इन वगैरह का पूछेगा, तो आप साइन इन करके खुद आउटलुक से, जैसे यहाँ पे आउटलुक ओपन हो गया, वो उससे आप share कर सकते हो, राइट। तो इसमें ज़्यादा वो चीज़ें नहीं है, डायरेक्ट आप डाउनलोड करके किसी के व्हाट्सएप पे, किसी के ईमेल में डायरेक्ट अटैच करके भी share कर, कर सकते हो, don't worry. Now the presenting live online, ये क्या ऑप्शन है ना, एक हमारा प्रेजेंटेशंस में दिया हुआ है कि प्रेजेंटिंग ऑनलाइन, ठीक है। प्रेजेंटिंग ऑनलाइन कैसे है कि मैं फाइल में जाऊंगा और यहाँ पे सेव एज पे, सॉरी share पे क्लिक करूंगा और प्रेजेंट ऑनलाइन पे है। यहाँ पे आप इनेबल जो है, यहाँ पे मेरे पास ये शायद मे बी कुछ इस वजह से नहीं आ रहा है, बस सिंपली आप प्रेजेंट ऑनलाइन करेंगे और उस लिंक को, जो लिंक यहाँ पे जनरेट होगी उसको किसी को भी share कर देंगे, वो देखता रहेगा और आप यहाँ से जैसे जैसे स्लाइड मूव करेंगे स्लाइड शो में जा करके, तो वो वहाँ पे भी मूव होता हुआ दिखेगा। तो वो लाइव ऑनलाइन प्रेजेंट जो है वो चीज़ें होती हैं यहाँ पे।
ठीक है। Now the PowerPoint shortcuts जो है आप देख पाएंगे यहाँ पे फ्रिक्वेंटली यूज जो भी शॉर्टकट्स यहाँ पे है वो सारे का सारे चीज़ें मैंने यहाँ पे लिस्ट आउट कर रखा है। Now working with the presentation the slide मैंने इसको बाइफर्केट कर रखा है, तो आप जा करके लास्ट में देख लेना। तो आई होप ये सारे के सारे चीज़ें आपको अंडरस्टैंड होंगी एंड थैंक यू, आपने यहाँ तक मेरे पूरे ट्रेनिंग को आपने वॉच किया। और जब भी आपको क्वेश्चंस हो, मैं लास्ट बार एक और इंस्ट्रक्शन दे देता हूँ कि जो भी आपको क्वेश्चंस हो, जो भी आपके रिगार्डिंग कोई भी चीज़ें हों, आप simply Q and A box में या फिर कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करना, आपको विद इन ट्वेंटी फोर आवर उस क्वेश्चंस के, उस पर्टिकुलर थिंग्स की हो सके तो मैं वीडियो, हो सके तो Audio, या फिर जो भी चीज़ें हो, हो पाएंगी मेरे तरफ से, मैं आपको उस पर्टिकुलर क्वेश्चंस के, उस क्वेरीज के रिजॉल्व करने की कोशिश करूंगा। आई होप आपको ये पूरे के पूरे ट्रेनिंग समझ में आया होगा। फिर मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.